नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। देखिए study for civil services के छात्र हैं तो ये वाला telegram जरूर ज्वाइन करके रखिए। यूट्यूब चैनल में हमारे साथ है तो भी ये वाला telegram ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट pics, सारा रिवीजन सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है। देखिए ये हमारा एस डेली क्विज चैनल है, इसमें डेली क्विज होती है बिल्कुल फ्री में, इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। ये हमारा इंस्टाग्राम का पेज है, इसको जरूर फॉलो कर लीजिएगा। studyforcivil.services करके अगर आप इंस्टाग्राम में सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी हुई है। इसमें आप स्टोरी सेक्शन जरूर देखते रहा करिए, प्लस इसमें हाईलाइट्स आते रहते हैं और प्लस पोस्ट आती रहती है, इनको जरूर फॉलो करते रहिए।
इस वीडियो में हम उपसर्ग और प्रत्यय से शुरू करते हैं और सबसे पहले देखेंगे उपसर्ग की परिभाषा क्या होती है और ये किस प्रकार से लगाए जाते हैं। हिंदी के उपसर्ग होते हैं, संस्कृत के उपसर्ग होते हैं, उर्दू, अरबी, फारसी ये जो भाषाएँ हैं, बाहरी भाषाएँ हैं, इनके भी उपसर्ग होते हैं। अंग्रेजी में भी लगते हैं, प्रीफिक्स और सफिक्स आप सुनते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले परिभाषा में ये कहा गया कि वे शब्दांश यानी शब्दों के टुकड़े जो किसी शब्द से पहले जुड़कर उसके अर्थों को बदलने में सक्षम होते हैं। शब्द का अर्थ बदल जाएगा, या तो उसके गुण में वृद्धि हो जाएगी, या दूसरा ही अर्थ हो जाएगा, या गुण में कमी आ जाएगी, कुछ भी हो सकता है। तो ऐसे जो आगे जुड़ने वाले शब्दांश होते हैं उनको उपसर्ग कहा जाता है। हमेशा ध्यान दीजिएगा ये शब्द के आगे जुड़ता है। अब ये कितने प्रकार के हैं यहाँ आप देख ही रहे हैं, संस्कृत के उपसर्ग हैं, हिंदी के हैं, उर्दू और अरबी फारसी जो है ये एक में कैटेगरी इसकी बना दी गई है। तो ये वाले उपसर्ग हैं, अंग्रेजी वाले होते हैं, संस्कृत के अव्ययों की तरह से इनको हम लोग देखते हैं। अब यहाँ पर देखिए उपसर्ग 22 प्रकार के हैं संस्कृत के लिहाज से। पहले संस्कृत को देखेंगे क्योंकि वहीं से सारी भाषाएँ मूल रूप से निकली हुई हैं। अंग्रेजी की बात नहीं हो रही है, यहाँ पर पश्चिमी साहित्य को छोड़ देते हैं एक तरफ, वो बाद में देखेंगे। तो हिंदी या हिंदी जैसी जितनी भी समकक्ष भाषाएँ भारत में चल रही हैं वो संस्कृत से ही उत्पन्न हुई हैं। अब 22 उपसर्ग हैं टोटल संस्कृत में। इसमें आप देखें कैसे कैसे दिया हुआ है। जैसे प्र है, यहाँ देखें, परा है, अप है, सम है, अनु है, अव, निस, निर, दुस, दुर, वी, आ। अब यहाँ पे आंग जो है वो भी इस्तेमाल होता है। अब ये कैसा शब्द है उस पर निर्भर करता है। नी, अधि, अपि, अति, सु, उत, उद, अभि या परि, प्रति, उप। तो इस प्रकार से अनेकों उपसर्ग हैं, सिर्फ 22 नहीं, 22 तो मोटे तौर पे हैं, लेकिन जो संस्कृत के शब्दांश होते हैं उनकी कोई संख्या में कमी नहीं होती। यहाँ जो मुख्य है वही दिखाए जा रहे हैं और उतने में आपका काम हो जाएगा। तो इन उपसर्गों को लगा कर दिखा दिया गया है कि इनसे शब्द कैसे बनेंगे। अति उपसर्ग जो है इसका अर्थ होता है, मतलब ये किसी भी शब्द के आगे लगेगा तो उसके मात्रा को या उसके भाव को बढ़ा देगा, या परे, परे यानी दूर कर देगा, दोनों चीज होती है। अब ये शब्द पर निर्भर करेगा। जैसे अतिशय यानी बहुत ज्यादा, अतिक्रमण यानी जो अवैध अनाधिकार होता है उसको कहा जाता है। इसके बाद अतिवृष्टि है यानी वर्षा की मात्रा जो है वो बहुत ज़्यादा हो रही है। अतिशीघ्र, अत्यंत, अत्यधिक, अत्याचार, अति अतीन्द्रिय, इसके अलावा अत्युक्ति, अत्युत्तम, अत्यावश्यक, अतीव, इस प्रकार से अनेकों शब्द बनेंगे। ये तो कुछ दिए हुए हैं, ढेरों शब्द बनाए जा सकते हैं। इसके बाद अधि को देखिए तो इसका जो मूल अर्थ है वो प्रधान या श्रेष्ठ होता है, ठीक। अब इससे बनने वाले शब्द जैसे अधिनायक है, अधिनियम है, अधिकृत है, अधिकरण है, अध्यक्ष है, अध्यापन है, अध्यापक भी हो सकता है, अध्ययन भी हो सकता है, बहुत कुछ हो सकता है, अध्यात्म हो सकता है, अधीक्षक हो सकता है। इसके बाद देखिए अनु, अनु मतलब पीछे चलना, पीछे चलना या समान जो चीज़ होती है उसके लिए भी इस्तेमाल होता है, समानता का भाव। तो अनुचर, अनुज, अनुकरण, अनुकूल, अनुशासन, अनुनाद, अनुभव, अनुशंसा, अन्वय, अनुच्छेद, अनुदित, अन्वीक्षण और अन्वेषण। वैसे आमतौर पे इसका जो शाब्दिक अर्थ है वो पीछे ही होता है, सम वाला जो भाव है बहुत रेयर दिखाई देता है। इसके बाद है अप। अप उपसर्ग जिस भी शब्द के आगे लगता है या तो उसे विपरीत कर देता है, अपोजिट बना देता है, और नहीं तो उसमें बुराई का भाव पैदा कर देता है। जैसे यश एक अच्छा शब्द है, यश मतलब कीर्ति, प्रसिद्धि, ठीक। अब उसमें आपने अप जोड़ दिया, बन गया अप, अपयश। अपयश का मतलब क्या होता है? बदनामी। तो इस प्रकार से शब्द कोई चीज़ है, शब्द हमेशा अच्छे ही होते हैं, लेकिन उसमें आपने अप जोड़ दिया तो अपशब्द बन गया, यानी गाली गलौज। उपकार, उपकार में आपने क्या किया, जो उप है उसको हटा दिया, उसकी जगह पे अप जोड़ दिया, तो अपकार, जो भलाई को एक्सेप्ट न करे या अच्छा काम किसी के साथ ना करे, सीधी बात है। अपकीर्ति है, अपराध है, अपव्यय है, इसके अलावा अपशगुन है, अपेक्षा यहाँ आप देख रहे हैं, अपमान देख रहे हैं, अपहरण देख रहे हैं, अपकर्ष देख रहे हैं, ऐसे अनेकों शब्द बनेंगे। इसी प्रकार से अभी को देख लेते हैं, पास और सामने ये दोनों इसके अर्थ हो सकते हैं। अभिवादन, अभिमान, अभिनय, अभिनव, ये सब शब्द हैं। इसके अलावा अभिभाषण, अभियोग, अभ्यर्थी, अभिषेक, अभ्यंतर, अभीष्ट, अभिभूत, अभिभावक, अभ्युदय, अभीप्सा, अभ्यास, बहुत सारे। और अव को देख लीजिए, अव जो है वो बिल्कुल अप की तरह से यहाँ बुरे भाव से प्रकट होता है और इसका मतलब हीन भी होता है, यानी रहित, किसी चीज़ से कम, किसी चीज़ की कमी से युक्त। तो यहाँ आप देखें अवगुण, गुण जो है एक अच्छा शब्द है तो उसमें आपने अव जोड़ दिया, अवगुण हो गया। अवनति, उन्नति का जो उल्टा शब्द होता है वो अवनति। इसके बाद अवगति, अवशेष, अवतरण। यहाँ देखिए अवतरण यानी ऊपर से नीचे की ओर उतरना, इसका शाब्दिक अर्थ होता है। तो भले ही ये अच्छे भाव में भी इस्तेमाल होता हो, लेकिन इसका जो शाब्दिक महत्व है वो यहाँ अव, जो अव उपसर्ग लगा हुआ है उसके साथ जुड़ेगा। इसके अलावा अवसर है, अवधारणा है, अवज्ञा है, अवकाश है, अवलोकन है, ऐसे बहुत सारे शब्द। आ को देख लीजिए, ये सातवें नंबर पे है। तक या से इसका शाब्दिक अर्थ होता है जैसे आयात, ठीक है, आयात। इसके अलावा आतप, आतप मतलब धूप, धूप जो होती है उसको कहा जाता है। इसके अलावा आजन्म, आहार, आगम, आमोद, आशंका, आकर्षण, आबाल वृद्ध यानी बच्चे से लेकर बूढ़े तक, और आघात, आरक्षण, आमरण यानी जन्म से लेकर मृत्यु तक यानी मृत्यु उपरांत ये जो इसका भाव है वो दिखाई देता है। इसके अतिरिक्त आगमन, आजीवन, आगार, ऐसी चीजें। उत उपसर्ग को देख लेते हैं। उत का मतलब क्या होता है? ऊपर या श्रेष्ठ, तो उत्पत्ति, उत्कंठा, उत्पीड़न, उत्कृष्ट, उद्धार, उच्छ्वास, उदय, उन्नत, उल्लेख, उच्च श्रृंखल, उद्गम, उज्ज्वल, उच्चारण इत्यादि। इसके बाद उप को देखिए, पास या सहायक से इसका भाव होता है उपयोग, उपभोग, उपमंत्री, उपवन, उपचार, उपहार, उपसर्ग। उपसर्ग खुद ही इसमें आ जाएगा, ठीक है, सर्ग में आपने उप जोड़ दिया। और उपभोग, उप, उपभेद, इसके अतिरिक्त उपेक्षा, उपाधि, उपाध्यक्ष, ये सब बनेगा। दूर को देख लीजिए तो दूर जो है इसका शाब्दिक अर्थ होता है या तो कठिन या फिर बुरा या फिर विपरीत। अब शब्द कैसा है उसके हिसाब से इसका भाव निकलेगा। तो दुर्दशा, दशा जो है वो अच्छी है, उसमें आपने दूर लगा दिया, बुरी हो गई। और दुराशा यानी आशा जो है वो कैसी है, बुरी है, बुरी चीज़ की आशा है। दुराग्रह, आपके आग्रह में बुराई का भाव या किसी का अभला छिपा हुआ है तो वो वाला। दुरभिसंधि यानी षड्यंत्र, दुर्गुण, दुराचार, दुरवस्था, दुरुपयोग, दुर्घटना, दुर्भावना, दुरूह। अब देखिए दुरूह शब्द जो है इसका मतलब होता है कठिन, तो यहाँ जो कठिन वाला भाव है वो निकल कर आया। इसके बाद है दुस, और जो दुर उपसर्ग है यही दुर्योधन के नाम में लगा हुआ था, और वो बुरा मनुष्य नहीं था, मतलब नाम के लिहाज से उसने बुरे काम तो किए ही थे, लेकिन नाम से लोग देखते हैं, सोचते हैं कि दुर्योधन नाम बहुत खराब होता है। लोग रखते हैं इसलिए नहीं है क्योंकि वो एक बुरे आदमी का नाम था, एक अहंकारी व्यक्ति का नाम था। अहंकार आदमी को बुरा बना देता है और कोई बुराई नहीं, ठीक। तो जो दुर्योधन नाम है या दुशासन नाम है, इस प्रकार के नामों को लोग प्रायः निग्लेक्ट करते हैं, लेकिन इनके शाब्दिक अर्थ अच्छे होते हैं। जैसे दुर्योधन ऐसा योद्धा जिस पर जीत पाना या जिस पर विजय हासिल करना बहुत मुश्किल हो, ठीक, दुरूह हो ऐसा। और दुशासन मतलब ऐसा वीर जिसे कि अनुशासन में करना यानी अपने नियंत्रण में करना, ये लगभग मुश्किल काम है या असंभव काम है, ठीक। तो इस प्रकार से इनके नाम के अर्थ बड़े अच्छे थे, इसीलिए युधिष्ठिर ने सुयोधन बुलाते थे, दुर्योधन नहीं बुलाते थे। सुयोधन मतलब जिसे आसानी से जीता जा सके, तो युधिष्ठिर इसी शब्द से संतोष कर लेते थे। इसके बाद आगे चलते हैं, ये देखिए दुस है, ठीक है, दुशासन वाला आ गया। दुशासन के नाम में दुर्योधन का सबसे प्रिय अनुज था दुशासन, तो दुष शब्द जो है ये इसके आगे। अब इसमें देखिए बुरा, विपरीत, कठिन, ये इसका भी होता है, वही सामान्य जो भाव है निकल कर आ रहा है, ऊपर नीचे का समान है लगभग। जैसे कि दुश्चिंत है, दुशासन यहाँ आ भी गया, ऊपर दुर्योधन होना चाहिए था। दुष्कर, दुष्कर है, दुष्कर्म है, दुस्साहस है, दुस्साध्य है। इसके अलावा दुर्योधन के जो सौ भाई थे उसमें दुर्मुख, दुर्घर्ष, ऐसे बहुत सारे नाम, मतलब दुरुपसर्ग वाले अनेकों नाम आपको दिखाई देंगे। और जो दुरुपसर्ग से रहित नाम थे वो प्रायः कुछ अच्छे थे। जैसे उसमें आप देखेंगे विकर्ण, विकर्ण जो था वो पांडवों के पक्ष में रहता था, प्रायः अनीति का विरोध करता था। इसके बाद आगे चलते यहाँ देखिए नी, यानी नी का तात्पर्य होता है बिना या विशेष, विशेष भी होता है, लेकिन प्रायः हम लोग जो रहित चीज़ है, मतलब किसी चीज़ के बिना, तो उसके तौर पे इस्तेमाल करते हैं। जैसे निडर यानी डर के बिना, निगम यानी गमन के बिना, निवास यानी वास से रहित। अब यहाँ पे वास से रहित तो होगा नहीं, क्योंकि निवास का मतलब आवास से ही होता है, समानार्थी शब्द है, तो इसका मतलब है कि विशेष जो वास स्थान है वो कैसा है, निवास है, अर्थात विशेष आवास है। निदेशक, निकर, न्यून। इसके अलावा यहाँ भी देखिए न्यून शब्द जो है ना, इसमें भी जो नी उपसर्ग है वो काम कर रहा है। न्याय, न्यास, निषेध, निबंध, निबंध मतलब बंधन रहित, निवारण, निषिद्ध, इस प्रकार से अनेकों शब्द। निर यानी बिना या बाहर, तो निराकार, निरादर, निरंकार, निरअहंकार या निरंकार भी आप लिख सकते हैं, दोनों चीजें। निराहार, निरक्षर, निरामिष, निर्जर, निर्जर मतलब जो वृद्ध न हो या वृद्धावस्था से रहित, निर्धन, निर्यात, निर्दोष, निरावलम, निरोग, नीरस, निरीह, निरीक्षण। इसके अतिरिक्त निस को देख लीजिए, बिना या बाहर इसका तात्पर्य होता है, तो निश्चय, निश्चल, निष्काम, निष्कर्म, निष्पाप, निष्फल, निष्तेज, निसंदेह, ये सब। प्र को देखें, आगे या अधिक इसका भाव होता है, मतलब अर्थ यही है, तो प्रदान, प्रबल, प्रयोग, प्रचार, प्रसार, प्रहार, प्रयत्न, प्रभंजन, प्रभंजन मतलब हवा का जो झकोरा होता है, चक्रवाती झकोरा, उसकी बात हो रही है। और प्रपोत्र, प्रपौत्र यानी क्या, पौत्र का पुत्र जो होता है उसको कहा जाता है प्रपौत्र। तो ये चीज। अब इसके बाद प्रारंभ है, प्र से बहुत सारी चीजें। प्रोज्वल है, प्रज्वल है, असल में ये प्रोज्वल नहीं है, ये कोई बंगाली भाषा नहीं है कि यहाँ पे आप ओ का उच्चारण करेंगे, ये प्रज्वल है। और देखिए प्रेत, प्राचार्य, प्रायोजक, प्रार्थी, बहुत सारी चीजें। परा को देख लीजिए, परा का मतलब विपरीत होता है, पीछे भी होता है, अधिक भी होता है, तो पराजय, परा, पराभव, शाब्दिक अर्थ समान है। पराक्रम, परामर्श, परावर्तन, पराविद्या, पराकाष्ठा, इस प्रकार से अनेकों शब्द। और परि को देखते हैं तो चारों ओर इसका तात्पर्य होता है परिक्रमा, परिवार, परिपूर्ण, परिमार्जन, पिरहार। ये पिरहार कौन सा शब्द है ये सोचने वाली बात है, खैर। और परिक्रमण, परिभ्रमण, परिधान, परिहास, परिश्रम, परिवर्तन, परीक्षा, पर्याप्त, पर्यटन, परिमाण और परिणाम, ये दोनों शब्द हैं। इसके अलावा पर्यावरण भी इसी में आता है, परिच्छेद भी इसी में आता है, पर्यंत भी इसी में आता है। दो चार और मिले तो चिपका लीजिएगा। इसके बाद देखिए जो यहाँ वी उपसर्ग है ये विशेष बना देता है, किसी चीज़ को विशेष बना देता है। और अगर वो बुरी चीज़ है, पहले से बुरी है तो और ज़्यादा बुरी हो जाएगी, अच्छी चीज़ है तो और अच्छी हो जाएगी। ये वी उपसर्ग सिर्फ गुणों में वृद्धि करता है, जो गुण उस शब्द के पास पहले से है उसको बढ़ा देगा। जैसे जय यानी जीत, उसमें आपने वी जोड़ दिया, यानी विशेष प्रकार की जीत, अच्छी वाली जो विजय जीत होती है उसके बारे में कहा गया। इसके अलावा विहार, विख्यात, व्याधि, व्यसन, व्यवहार, व्यर्थ, व्यायाम, व्यंजन, व्यूह, विज्ञान, ज्ञान मतलब सामान्य जो जानकारी है, और उसमें आपने वी जोड़ दिया तो विज्ञान हो गया। इसके बाद विदेश, तो आप पढ़ते भी है ना कि किसी विशेष क्रमबद्ध ज्ञान के बारे में हम विज्ञान में अध्ययन करते हैं, तो जो क्रमबद्ध, सुव्यवस्थित और सुसंगठित ज्ञान है वो अपने आप में विशेष होगा ही, तो इसीलिए विज्ञान। और विदेश और विपक्ष, ऐसे ही देखिए सु को, तो सु उपसर्ग जो है ये अच्छा या सरल दोनों के लिए इस्तेमाल होता है। जैसे सुगंध है, गंध जो है वो अच्छी भी हो सकती है और बुरी भी हो सकती है, तो आपने सु लगा दिया यानी अच्छी गंध। सुयश, सुमन, सुलभ, सुबोध, सुशील, स्वागत, स्वागत मतलब सु प्लस आगत, इसका संधि विच्छेद करेंगे। स्वल्प, तो इस प्रकार से अनेकों शब्द बनेंगे। सम और सन को भी देख लेते हैं, तो सम का मतलब होता है अच्छी तरह से या पूर्णतया शुद्ध, तो संतोष, सम प्लस तोष। और संगठन इसी प्रकार से संकल्प है, संलग्न है, संशय है, संरक्षा है, संचार है। सन से अगर देखेंगे मतलब सन उपसर्ग जो है इसका नहीं या बुरा से तात्पर्य होता है। तो अनंत, अनाहुत, अब यहाँ पर देखिए ये सन उपसर्ग नहीं है, सन भी उपसर्ग हो सकता है, लेकिन यहाँ पर ये, ये है अन, ठीक है, और अन के नीचे मतलब न के नीचे ऐसे हलंत लगा है, यहाँ गलत लिखा हुआ है, ये अन हो जाएगा। और अन का मतलब होता है नहीं या फिर बुरा, ये दोनों अर्थ हो सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए अंत में आपने जोड़ दिया अन, बन गया अनंत। आहूत में आपने जोड़ दिया अन, बन गया अनाहूत। उपयोगी में आपने जोड़ दिया अन, बन गया अनुपयोगी, जो निरर्थक हो, व्यर्थ हो। इसी प्रकार से उपयुक्त में अन लगा दिया, अनागत में मतलब आगत में आपने अन जोड़ दिया। जो इष्ट होता है, इष्ट मतलब जो आप चाहते हैं, आपकी इच्छा है, जो आपका लक्ष्य है, उसमें आपने अन जोड़ दिया यानी अनिष्ट। उसी प्रकार से अनुपम है, मतलब आपने यहाँ पे उपमा के साथ अन जोड़ दिया तो जिसकी उपमा न दी जा सके वो अनुपम है। ऐसा हुआ। अब इसके बाद उपसर्ग को यहाँ देख लेते हैं और उपसर्ग युक्त, युक्त जो शब्द होते हैं उनको देख लेते हैं। जैसे अंतर है, ये बड़े वाले उपसर्ग हैं जो तीन तीन शब्दों के, माफ कीजिएगा, तीन तीन वर्णों के इस्तेमाल होते हैं, उनके बारे में कहा जा रहा है। तो अंतर यानी अंतर्गत इसे बन सकता है, अंतरात्मा बन सकता है, अंतर्ध्यान बन सकता है, और भी कई सारे जैसे अंतरिक्ष है, अंतर्देशीय है, वो आप देख रहे हैं। पुनर् से पुनर्जन्म है, पुनराग पुनरागमन है, इसके अलावा पुनरुदय है, पुनर्विवाह है, पुनर्मूल्यांकन है और पुनर्जागरण है। नेक्स्ट प्रादुर, तो प्रादुर से प्रादुर्भाव, प्रादुर्भूत ये दोनों बनेंगे। पूर्व से पूर्वज, पुरा, पूर्वाग्रह, पूर्वार्ध, पूर्वाहन, पूर्वानुमान ये सब बनेंगे। प्राग से देखा जाए तो प्राकथन है, प्राकलन है, प्रागैतिहासिक है, प्राग देवता है, प्रादु, यहाँ पे ये देख लीजिए ये कुछ अलग शब्द है, तो इसका प्रादु प्रादुमुख होगा या इस प्रकार से लिखा जाएगा। ये देखिए ये ड नहीं होगा, असल में द होगा। फिलहाल प्राकर्म है, प्राकलन है, जैसे आप देखते हैं प्राकलन, प्राकलन का मतलब क्या होता है, जो संबोधन होता है। पुरस को देख लीजिए, पुरस से पुरस्कार है, पुरस्चरण है, पुरस्कृत है, और भी बहुत सारा बन सकता है। बहिर् से बहिरागत है, बहिर्जात है, बहिरंग है, बहिर्गमन है। इसी प्रकार से बहिष से बहिष्कार है, बहिष्कृत है। इस प्रकार से आत्म से आत्मकथा, आत्मघात, आत्मबल, आत्मचरित, आत्मज्ञान, सह से सहपाठी, सहकर्मी, सहोदर, सहयोगी, सह, सहचर और सहानुभूति, ये सब बन सकता है। स्व से स्वतंत्र, स्वदेश, स्वराज, स्वाधीन, स्वरचित, स्वनिर्मित, स्वार्थ इत्यादि, ये सब बनेगा। पुरा से देख लेते हैं, तो पुरा से बनने वाला क्या है, स्वतंत्र। अब यहाँ पर क्या, ये वही चीज रिपीट कर दिया। तो पुरा से आप पुरातन बना सकते हैं, पुरा से आप पुरावय बना सकते हैं, पुरानुभूत बना सकते हैं, बहुत कुछ बना सकते हैं। पूरा मतलब होता है पुराना, यहाँ क्या किया है कि ऊपर वाला ही नीचे रिपीट हो गया है, तो ये गड़बड़ है। इसके बाद देखिए स्वयं, तो स्वयं से स्वयंभू जो खुद उत्पन्न हुआ हो। इसके बाद स्वयंवर है, स्वयं सेवक है, स्वयं पाणी है, स्वयं सिद्ध है, ये सब शब्द बनेंगे। और आविष से देख लीजिए, आविष्कार है, आविष्कृत है, आविर से आविर्भाव, आविर्भूत है, प्रातर से प्रातः काल है, प्रातः वंदना है, प्रातः स्मरणीय है, इति से इतिश्री, इतिहास इत्यादि, इतिवृत्त वगैरह। इसके बाद अलम से देख लीजिए, अलंकरण है, अलंकृत है, अलंकार है, तिरस से तिरस्कार और तिरस्कृत है, तत् से तल्लीन, तन्मय, तद्धित, तदनंतर, इसके अतिरिक्त तत्काल है, तत्सम है, तद्भव है, तद्रूप है, ये सब शब्द बनेंगे। अमा से अमावस्या बनेगा, अमात्य बनेगा, अनेकों ऐसे शब्द बनाए जा सकते हैं। इसके बाद सत से सत्कर्म, सत्कार, सदगति, सज्जन, सच्चरित्र, सत्कर्म, सदाचार एक्सेट्रा।
उपसर्ग को देख लीजिए। अब यहाँ फिर एक बार उपसर्ग है, ये लगातार आपको कई सारे उपसर्ग दिखाए जा रहे हैं ताकि इनमें से कोई भी दिखाई दे, शब्द पहचानने हो तो आप आराम से कर लें। तो अन, अन एक उपसर्ग है और अन का अर्थ होता है नहीं या बिना। तो अनबन, अनपढ़, अनजान, अनहोनी, अनमोल, अनचाहा एक्सेट्रा। अध का देख लीजिए, अध मतलब आधा होता है, तो अध पका यानी आधा पका हुआ, आधा कच्चा। अधमरा यानी अभी पूरी तरह मरा नहीं है, आधा मर चुका है। और अधजला, अधखिला, अधनंगा, अधगला, ऐसे बहुत सारे शब्द हो सकते हैं। अधखुला, अब ऊ को लगा दीजिए तो उचक्का हो जाएगा, उजड़ना हो जाएगा, उछलना हो जाएगा, उखाड़ना हो जाएगा, उतावला हो जाएगा। उनको लगा देंगे, जैसे उनतीस है या उनचास है, तो ये क्या है, चालीस से एक कम, पचास से एक कम, ऐसे। तो ये एक कम का भाव है, जैसे उनतालीस, उनतीस, उनतीस, उन्नीस, उनतीस, इसके अलावा उनसठ, उन्यासी, इस प्रकार के जो बनेंगे शब्द, ये संख्याएं हो गई। इसके बाद औ है, तो औ लगाएंगे तो औ का मतलब होता है बुराई, और बुराई के अलावा अब का जो भाव है वो भी पैदा होता है। कुल मिलाकर आपको शब्द से तात्पर्य है। तो अवगुण, हालांकि अव होता है, अवघड़, अवसर, अवघट, ये सब तद्भव शब्द हैं। इसके अतिरिक्त कु को देखिए, कु मतलब बुरा, तो कुपुत्र, कुरूप, कुख्यात, कुचक्र, कुरीति। चय का मतलब क्या होता है, ये चय नहीं है असल में, चौ है, यहाँ पर गलत लिखा हुआ है, ये चौ है। तो जो चौ उपसर्ग है इसका अर्थ होता है चार, जैसे राहें होती हैं मतलब मार्ग होता है, उसमें आपने चौ चौ जोड़ दिया तो चौराहा, यानी जहाँ चार रास्ते मिलते हों आपस में। उसी प्रकार से चौमासा यानी चार मासों का या चार महीनों का समूह। इसके अतिरिक्त चौपाल, चौरंगा, चौकन्ना, चौमुख, इस प्रकार से कई सारे शब्द बन सकते हैं। पंच का अर्थ होता है पांच, तो देखिए इसमें पचरंगा, पंचमेल, पंचकूटी, पंचमढ़ी, पंचवटी। पंचवटी मतलब क्या, जहाँ पांच, पांच वट वृक्ष एक साथ मौजूद हो। इसके बाद देखिए पर, पर मतलब दूसरा, तो परोपकार, परजीवी, परकोटा, परदादा और परलोक, परकाज, परोपकार, इस प्रकार से। नीचे देखिए भर है, तो भर का मतलब क्या होता है, भर पेट, भर का मतलब होता है पूरा, और इससे बनने वाला जो शब्द है उसमें भरपेट, भरपूर, भरकम कहते हैं, भारी भरकम, तो वो वाला है। इसके अलावा भरसन है, भरमार है, भरपाई है, ये सब शब्द हैं। बिन को देख लीजिए, बिन खाया, बिन ब्याहा, बिन बोया, बिन मांगा, बिन बुलाया, बिन जाया, ऐसे बहुत सारे शब्द हो सकते हैं। ती का यहाँ देख लीजिए, ती से तिरंगा हो जाएगा। ती, ती जो शब्द है इसका मतलब होता है तीन, तो तीन रंग वाला मतलब तिरंगा, तीन राहों वाला मतलब तिराहा, तीन पैर वाली मतलब तिपाई, तिकोन मतलब जिसमें तीन कोण हो, और तिमाही मतलब जो तीन महीने के अंतराल पर होता हो, ऐसा। दो का मतलब होता है बुराई, आप पीछे भी देख चुके हैं, तो दोपहरी, दोगुना। अब यहाँ पे बुरे से तात्पर्य तो है ही है, लेकिन उसके अलावा दो जो शब्द है ये दो के भाव को भी दर्शाता है, ठीक है, तो दोनों अर्थ में इस्तेमाल होता है। अब यहाँ जैसे देखिए दोपहरी यानी दोपहर बीत चुका है, तो वो जो समय काल है उसको दोपहरी कहेंगे। दुगुना मतलब किसी वस्तु का दो गुना, उसमें दो जो है वो मल्टीप्लाई आपको करना है। दुलत्ती यानी जो पीछे के दो पैर होते हैं, गधे के या घोड़े के भी, दोनों मारते हैं, तो दोनों पीछे के पैर को एकदम से एक झटके में झटकेंगे पीछे की ओर, और जो पीछे खड़ा होगा वो फेंका जाएगा। इसके बाद दोनाली, जिसकी दो नाले हों मतलब बंदूक को कहा जाता है दोनाली। इसके अलावा दुरंगा है, दुराहा है, दुकाल है, दुबला है, ऐसे बहुत सारे शब्द हैं। का यहाँ उपसर्ग है, का का मतलब होता है बुरा, जैसे कायर, कापुरुष, काजल।
और स का मतलब होता है सहित, जैसे सपूत, सबल। इसके अतिरिक्त सगुण है, सजीव है, सावधान है, सकर्मक है, ऐसे शब्द बनेंगे। अब देखिए चिर, चिर का मतलब होता है सदैव, और चिर यौवन, चिर परिचित, चिरकाल, चिरायु, चिरस्थायी, चिर प्रतीक्षित, ये सब है। न का मतलब होता है नहीं, तो नकुल, नास्तिक, नग, नपुंसक, नगण्य नीति। और बहु का मतलब होता है ज़्यादा, तो बहुमूल्य, बहुवचन, बहुमत, बहुभुज, बहुविवाह, बहुसंख्यक, बहुउपयोगी। आपका मतलब होता है स्वयं, तो आप काज, आप बीती, आप कही, आप सुनी। नाना का मतलब होता है नाना प्रकार के, वो नाना और दादा वाले नाना नहीं, तो नाना मतलब होता है विविध। अब इसका मतलब जैसे नाना जाति, नाना भूषा, नाना भेष, नाना विकार, नाना प्रकार, नाना रूप, बहुत कुछ हो सकता है। और क का मतलब होता है बुरा, जैसे कलंक है, कपूत है, कठोर है, ऐसा आपने लगाया। सम का मतलब होता है समान, मतलब समकोण आप कह सकते हैं, समान कोण वाला। और समकक्ष कह सकते हैं, समतल कह सकते हैं, समदर्शी कह सकते हैं, सम चतुर्भुज कह सकते हैं, ठीक है। सम चतुर्भुज और समांतर चतुर्भुज ये आप रेखा गणित में पढ़ते हैं, तो उसमें आप देखते हैं कि वर्ग और सम चतुर्भुज में फ़र्क क्या होता है कि वर्ग की जो चारों भुजाएं हैं वो 90 डिग्री का एंगल बनाती हैं, लेकिन सम चतुर्भुज की भुजाएं उस प्रकार की नहीं होती हैं, हाँ उनकी लंबाई बराबर होती है। तो ये है समग्र। इस प्रकार के जो है ना वो सम उपसर्ग से बनने वाले शब्द हैं। अब अरबी फारसी वाले उपसर्गों को देख लेते हैं जरा, जैसे बे है तो बेघर, बेवफा, बेदर्द, बेसमझ, बेवजह, बेवाहियात, ऐसे आप लोग बोलते हैं, लेकिन वो शब्द नहीं है। और यहाँ बेहया, बेहिसाब, तो ये सब बेशकीमती। लेकिन अभी कई सारे उपसर्ग और बचे हुए हैं तो उन्हें हम देखेंगे। बे का मतलब होता है रहित, जैसे बेघर, बेघर बार का है तो घर से रहित। बेवफा, जिसके अंदर कोई वफादारी नहीं है, आमतौर पे ये महिलाओं के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला शब्द है, आम ये आप देख रहे हैं। इसके अतिरिक्त बेदर्द, और दर को देख लीजिए, दर भी यहाँ ये उपसर्ग में आता है और इसका अर्थ होता है में, तो दरअसल यानी असल में, दरबार यानी बार में, बार का मतलब वहाँ ये बियर बार की बात नहीं हो रही है, यहाँ पर जो महफिल सजी रहती है उसकी बात हो रही है। महफिल जो है वो चर्चा का विषय भी हो सकती है और रास रंग का भी विषय हो सकती है। दरख्वास्त, दर हकीकत, दरमियान, ऐसे। बा, तो बा का मतलब होता है सहित। आप देखते हैं ना जो शहंशाह अकबर और इस तरह के जो मुगल बादशाह हैं उनके दरबार में मुनादी होती है, बा अदब बा मुलाहिजा, तो वो सब जो है वो इसी में आते हैं। इसका मतलब होता है सहित, तो बा इज्जत, बा मुलाहिजा, बा अदब, बाकायदा, ये सब। कम को देख लीजिए तो कम अक्ल, कम उम्र, कमज़ोर, कम समझ, कम वक्त, ठीक, ये सब है। इसके बाद देखिए कम का मतलब क्या होता है, थोड़ा। ला, तो ला का मतलब होता है बिना या परे, ला इलाज, लावारिस, लापरवाह, लापता, लाजवाब, ये सब है। ना को देख लीजिए तो नापसंद, नाकाम, नाबालिग, नाजायज, नालायक, <laughs> नालायक, और इसके अलावा नाराज, नादान और नामकूल, बहुत सारे शब्द हो सकते हैं। आप बनाएंगे तो आराम से बनेगा। ये जो उपसर्ग वाले बनने वाले शब्द होते हैं ना, उपसर्ग से भी और प्रत्यय से भी, इन्हें बनाने में बड़ा आनंद आता है।
इसके बाद ना को देखिए, ना को हमने देख लिया है, छोड़ दीजिए उसे। ये सातवें नंबर का देखते हैं हर, तो हर दम, हर वक्त, हर रोज, हर हाल, हर मुकाम, हर घड़ी, ऐसे बहुत सारा। खुश को देख लीजिए, खुशनुमा, खुशहाल, खुशमिजाज, खुशखबरी, खुशबू, खुशनसीब, ऐसे बहुत सारे शब्द बन सकते हैं। बद, जैसे खुश आपने लगाया तो अच्छा हो गया, वैसे बद लगाएंगे तो बद मतलब होता है बुराई, तो बदबू हो गया, ठीक। इसके अलावा बदचलन हो गया, बदमाश हो गया, बदमिजाज हो गया, बदनाम हो गया, बदकिस्मत हो गया, ठीक। और यहाँ देखें सर, तो सरपंच, सरदार, सरताज, सरकार, इसका मतलब होता है मुखिया या मुख्य। ब को देख लीजिए, बखूबी, बतौर, बशर्त, बाकायदा, तो वो बा वाला में आ जाएगा, बाकायदा जो है वो इसमें आया था, ठीक है। ब है ये, बा और ब ये दोनों उपसर्ग हैं। तो ब, यहाँ बतौर, ये बतौर नहीं है, बतौर है, बशर्त और बदौलत, ये सब शब्द बनेंगे इससे, इन्हें बनाएंगे। और देखिए बिला, तो बिला कसूर, बिला वजह, बिला नागा, लाहौर बिला कुवत, तो <laughs> इस प्रकार से आप देखते हैं। इसके बाद देखिए बेश, बेश का मतलब अत्यधिक, तो कीमती शब्द जो है उसके आगे आप बेश लगा दीजिए, बेश कीमती यानी बहुत ज़्यादा मूल्यवान। इसके अतिरिक्त बेश कीमत हो सकता है, और भी बहुत सारे शब्द बन सकते हैं, आप बैठकर बनाइएगा। नेक से नेक राह, नेक नाम, नेक दिल, नेक नियत, इस प्रकार के शब्द बनेंगे। ऐन से ऐन वक्त, ऐन जगह, ऐन मौके, ये सब शब्द बनेंगे। हम से हमराज, हमदम, हम वतन, हम सफ़र, हमदर्द, हम साया, ये सब चीज़ें बनेंगी। इसके बाद अल से अलगरज, अलविदा, अलबत्ता, अलबेता, ये सब शब्द बनेंगे। और गैर से गैर हाजिर, गैर का मतलब क्या होता है, रहित या भिन्न, तो गैर हाजिर, गैर मर्द, गैर वाजिब, ये शब्द बनेंगे। हेड से head master, head office, head boy. Half से यहाँ पर अंग्रेजी वाले भी आ गए, देखिए इसमें अरबी फारसी के अलावा जो अंग्रेजी वाले उपसर्ग हैं वो भी आ रहे हैं, जैसे हेड, ठीक है, हेड मतलब क्या होता है, मुख्य, तो यहाँ सिर भी होता है लेकिन यहाँ मुख्य से तात्पर्य है, तो वो वाला। अब इससे हेड मास्टर, हेड ऑफिस, इसके अतिरिक्त हेड बॉय, हाफ यानी आधा, तो ये अंग्रेजी का उपसर्ग है, हाफ कमीज, half ticket, half pant, half shirt, half mind, ये सब हम लोग बोलते हैं ना, तो ये <laughs> शब्द हैं। और उसके अलावा सब, तो यहाँ वो सब कुछ वाला सब नहीं है, ये असल में यस you B सब है। तो ये वाला जब उपसर्ग लगता है, मतलब प्रीफिक्स लगता है, तो सब रजिस्ट्रार बन सकता है, सब कमेटी बन सकता है, सब इंस्पेक्टर बन सकता है, तो इस प्रकार के शब्द सबऑर्डिनेट बन सकता है। को को लगा लीजिए, को मतलब यहाँ पे ये वाला है सहयोग, ठीक है, सहयोग या सहित का भाव इसमें आता है, तो कोऑपरेटिव है, कोऑपरेशन है, को एजुकेशन है, ऐसे कई सारे शब्द बन सकते हैं। और देखते हैं, तो अब यहाँ तक हमने उपसर्ग को देख लिया है, इसमें लगभग सभी भाषाओं के जो मुख्य मुख्य उपसर्ग थे जो कि आपके काम के थे उतने मौजूद हैं, इतना आप देख सकते हैं। इसके बाद अब चलते हैं सफिक्स की ओर। प्रीफिक्स को हम कंप्लीट कर चुके हैं। प्रत्यय ये पीछे लगते हैं, उपसर्ग आगे लगता है, ये पीछे लगते हैं और ये शब्द की महिमा में परिवर्तन कर देते हैं या उसे बढ़ा देते हैं अथवा घटा देते हैं, ठीक। तो यहाँ देखिए अक्षर या अक्षर का समूह लगाया जा सकता है प्रत्यय के तौर पे, उसमें कोई समस्या नहीं है। जैसे भला शब्द में आप आई लगाएंगे तो भलाई बन जाएगा। तो आइए इन्हें देखते हैं कि इनके प्रकार कितने हैं।
एक कृत प्रत्यय होता है और दूसरा तद्धित प्रत्यय होता है। कृत प्रत्यय जो है इसमें क्रिया या प्रत्यय जो होता है, मतलब कृत प्रत्यय के बारे में अगर आप देखें तो जो प्रत्यय होता है वो क्रिया या धातु के अंत में लगता है। जो क्रिया होती है, मूल क्रिया हमें वाक्य में खोजनी होगी और उसके अंत में लगेगा। जबकि तद्धित प्रत्यय जो होता है वो संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण आदि जो होते हैं उनके अंत में लगता है। तो ध्यान देंगे, कृत मतलब होता है करना, तो करने का तात्पर्य है यहाँ क्रिया से, तो ये क्रिया के अंत में लगेगा। और जो तद्धित प्रत्यय है वो संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण के साथ काम आता है, बस यही इनमें बेसिक अंतर। और यहाँ आप देखें तीन स्रोतों से जो तद्धित प्रत्यय है उसे लिया गया है, मतलब संस्कृत, हिंदी और उर्दू, और ये हिंदी की रचना में सहायक है। धातु की यहाँ परिभाषा, तो धातु का मतलब ये स्टीम दे दिया है, इसको जाने दीजिए, अंग्रेजी रूपांतरण इसका कुछ खास नहीं। धातु क्रिया के मूल रूप को ही धातु कहा जाता है, मतलब यहाँ इसको समझने का प्रयास कीजिए, ये हेडिंग है, धातु हेडिंग है, उसके अंदर कहा गया कि क्रिया का जो मूल रूप होता है, क्रिया का बिगड़ता बिगड़ता जो एक रूपांतरित स्वरूप होता है उसे तो हम वाक्य में पढ़ते हैं, लेकिन मूल अवस्था में वो जैसी होती है वो धातु कहलाती है। धातु कुछ नहीं है, वो असल में मूल क्रिया है। और दूसरे शब्दों में धातु क्रियापद का वह अंश होता है जो कि क्रिया के प्रायः सभी सभी रूपों में पाया जाता है। ठीक है, जैसे पढ़, खा, जा, लिख, ये सब धातु है। पठ धातु होती है, उससे आप पठन पाठन ये सब बनाते हैं, पाठशाला ये सब बनाया जाता है। और पढ़ना क्रिया जो है इसमें ना प्रत्यय है आपका, जैसे पढ़ना आपने लिखा, पढ़ मतलब धातु हो गया यहाँ पढ़, पढ़ाई का भाव, और उसके साथ आपने ना लगा दिया, तो यहाँ पे जो पढ़ है वो मूल धातु है और ना जो है वो तद्धित प्रत्यय होगा कि कृत प्रत्यय होगा, ये कृत प्रत्यय होगा क्योंकि क्रिया के साथ में लग रहा है। तो चलिए एक एक करके इन्हें देखते हैं। परिभाषा से ज़्यादा महत्वपूर्ण यहाँ प्रैक्टिस के लिए दिए गए शब्द हैं जो आप उदाहरण के तौर पर देख रहे हैं, क्योंकि वहाँ से आपको बेहतर समझ में आएगा। परिभाषा भी जाननी चाहिए, लेकिन जितनी आवश्यक है उतनी ही। तो क्रिया या धातु के अंत में प्रयुक्त होने वाले प्रत्ययों को कृत प्रत्यय कहते हैं और उनके मेल से बनने वाले शब्द को कृदंत कहते हैं। ठीक भाई देखिए, यहाँ संक्षेप में इसलिए बताया जा रहा है, जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है सिर्फ उतनी इसलिए दी जा रही है क्योंकि बहुत ज़्यादा जो प्रश्न हिंदी के पूछे जाते हैं वो है नहीं, मतलब उनकी तादाद एक तो ज़्यादा नहीं है और स्तर उतना उच्च नहीं होता है। अगर आपको उच्च स्तरीय प्रश्न चाहिए और उच्च स्तरीय मटेरियल चाहिए तो जो समीक्षा अधिकारी मतलब यूपी पीएससी के द्वारा जो ऑर्गेनाइज की जाने वाली समीक्षा अधिकारी की परीक्षा है उसके लिए बनाया गया वीडियो देखिए, उसमें हिंदी को गहराई से समझाया गया है। यहाँ जितना आवश्यक है, एग्जाम की रिक्वायरमेंट है उतना ही। अब इसमें देखिए उसके मेल से बनने वाले शब्द को, वही जो आपने देखा ना कि धातु के अंत में प्रयुक्त होने वाले प्रत्यय होते हैं, तो जब धातु के अंत में आप लगाएंगे धातु क्रिया है और उसके अंत में आप जोड़ रहे हैं प्रत्यय, तो वो कृत प्रत्यय कहलाएगा। और इनके मेल से जो शब्द बनेगा उसे क्या कहेंगे, कृदंत कहेंगे। ठीक, कृत प्रत्यय और धातु के आपस में संयोजन से जो शब्द नया बनेगा वो कृदंत हो जाएगा। तो देखिए इसमें कैसे होगा, जैसे लिख, लिख क्या है, ये धातु है या आप इसे क्रिया कह लीजिए, उसमें आपने अक जोड़ दिया, बन गया लेखक। तो लेखक क्या है, कृदंत है, कृदंत शब्द है और उसमें अक आपका कृत प्रत्यय, ठीक, कृत प्रत्यय है और लिख जो है वो क्रिया है, धातु है। इसी प्रकार से और भी है, जैसे यहाँ देखिए एक पूरी तालिका बनाई गई है।
और इसमें एक तरफ लिखा हुआ है प्रत्यय, दूसरी तरफ है धातु, तीसरी तरफ है उसका कृदंत स्वरूप। तो आऊ है, आऊ में आपने क्या जोड़ा? टिक, तो बन गया टिकाऊ। इसके अतिरिक्त देख लीजिए, मतलब तात्पर्य ये है, यहाँ असल में थोड़ी सी टेबल जो है वो उल्टी है। धातु यानी क्रिया वो इधर होनी चाहिए थी इस साइड में, क्योंकि प्रत्यय तो हमें पीछे जोड़ना है, लेकिन कोई बात नहीं, आप ध्यान से देखिएगा। टिक जो है ये मूल धातु शब्द है, ठीक है, टिक यानी स्थिर, उसमें आपने आऊ प्रत्यय जोड़ दिया तो बन गया टिकाऊ, ये कृदंत स्वरूप हो गया। वैसे ही तैर जो है एक धातु रूप है, उसमें आपने आग जोड़ दिया, बन गया तैराक। लड़ में आपने आका जोड़ दिया, लड़ाका बन गया। अब यहाँ पे लड़ाका नहीं बनेगा, ये जब दीर्घ संधि का आप संयोजन करेंगे तो ये बन जाएगा लड़का, ठीक। यहाँ शब्द जो है इन्हें संधि के नियम से ही जोड़ना होता है। इसके बाद खेल में आपने आड़ी जोड़ दिया, आड़ी प्रत्यय है और खेल क्रिया है तो ये बन गया खिलाड़ी। झगड़ में आपने आलू जोड़ दिया तो झगड़ालू बन गया। अड़ में आपने ईयल जोड़ दिया, अड़ियल हो गया। मर में आपने ईयल जोड़ दिया, ईयल प्रत्यय है तो मरियल हो गया। लठ लड़ में आपने ऐत जोड़ दिया तो लड़ैत हो गया। लठ में आपने ऐत जोड़ दिया तो लठैत हो गया। इसके अलावा बच में आपने एया जोड़ दिया तो बचैया हो गया। ये सब शब्द हैं। हंस में आपने ओढ़ जोड़ दिया, हंसोड़ हो गया। भाग में आपने ओड़ा जोड़ दिया, भगोड़ा हो गया। तो ओड़ा क्या है? प्रत्यय है और भाग जो है वो धातु यानी क्रिया है। पी में आपने अक्कड़ जोड़ दिया तो ये पियक्कड़ हो गया। और सुहा में आपने वन जोड़ दिया, सुहावन हो गया। ऐसे बहुत सारे हैं, यहाँ आप देख रहे हैं इन्हें क्रम से। इसके अलावा पढ़ में आपने वाला जोड़ दिया तो पढ़ने वाला हो गया। यहाँ पे पढ़ना जो है ये मूल धातु है, तो पढ़ना में आपने वाला जोड़ दिया तो पढ़ने वाला हो गया। अब इसके बाद गा में आपने वैया जोड़ दिया तो गवैया हो गया। मिल में सार जोड़ दिया, मिलन में, अच्छा यहाँ ध्यान दीजिएगा, ये मिल है, इसमें आपने न जोड़ा तो मिलन हो गया। मिलन में आपने सार जोड़ दिया, मिलन सार हो गया। इसके अलावा रख में हार जोड़ दिया, राखन हार हो गया। रो में आपने हारा जोड़ दिया, रोवन हारा हो गया। तो ऐसे बनने वाले ये शब्द होते हैं। कुछ और प्रत्ययों, धातुओं और कृदंत स्वरूपों को देख लेते हैं। जैसे अप्रत्यय है, इसको आपने भर धातु में लगाया तो भार हो गया। इसके अलावा भीड़ जो है वो यहाँ धातु है, उसमें आपने अंत लगा दिया, भिड़ंत हो गया। फेर में आपने आ लगा दिया, फेरा हो गया। लड़ में आपने आई जोड़ दिया, लड़ाई हो गया। उठ में आपने आन जोड़ दिया, उठान हो गया। मिल में आपने आप आप जोड़ दिया तो मिलाप हो गया। इसके अलावा पूजा में आपा जोड़ दिया तो पुजापा हो गया। इसके अतिरिक्त खिंच में आपने आओ जोड़ दिया, खिंचाव हो गया। खिंच मूल धातु है, उसमें आपने आओ नाम का जो प्रत्यय है उसको जोड़ रखा है। भूल में आपने आवा जोड़ दिया, भुलावा हो गया। निकस में आपने आस जोड़ दिया, निकास हो गया। इसके अतिरिक्त पा है, इसमें आवनी जोड़ दिया तो पावनी हो गया। इसके अतिरिक्त सज में आपने आवट जोड़ा, सजावट हुआ। चिल्ल में आहट जोड़ दिया, चिल्लाहट हो गया। बोल में ई जोड़ दिया, बोली बन गया। उसी प्रकार से समझ में औता जोड़ दिया, औता क्या है, ये प्रत्यय है, तो समझौता हो गया। इसके अतिरिक्त भूल है तो इसमें आपने अव्वल जोड़ दिया, भुलव्वल हो गया। और पीस में आपने औनी जोड़ दिया, पिसौनी हो गया। और बैठ में आपने क जोड़ दिया, बैठक हो गया। ऐसे शब्द बनते हैं।
इसमें देखिए कुछ और, यहाँ पर प्रत्यय है, संज्ञा है और संबंधवाचक और भाववाचक संज्ञाएं कैसे बनती हैं प्रत्यय जोड़कर। हालांकि इसे हमने पीछे भी डिस्कस किया है, जो संज्ञा सर्वनाम वाला एक अलग पार्ट था उसमें आपने देखा था। कोई बात नहीं, इसमें एक बार प्रत्यय के दृष्टिकोण से देख लेते हैं। तो आल जो है एक प्रत्यय है और ससुर जो है एक संज्ञा है। तो ससुर का आल यानी ससुर का घर, तो बना क्या? ससुराल। अब ये संबंधवाचक संज्ञा है, क्योंकि जो आल यानी आलय है असल में वो किससे संबंधित है? ससुर से संबंधित है, तो यहाँ संबंध जुड़ रहा है। इसके बाद देख लीजिए नाना प्लस हाल, तो ननी हाल। ये नानी प्लस हाल नहीं होता है असल में, नाना प्लस हाल होता है। ये पुरुष सत्तात्मक समाज है ना, तो पुरुषों के नाम पे ही परिवार या क्षेत्र की पहचान रखी जाती है, ये पहले की मान्यता है। अब वो मान्यताएं बदल रही हैं, तो हो सकता है कि भविष्य में तीस पच्चीस साल बाद जो व्याकरण पढ़ा जाए उसमें कुछ नए शब्द दिखाई दें। फिलहाल यही है। बाप में औती जोड़ दिया तो बपौती हो गया, भाई में जा जोड़ दिया तो यहाँ पे भतीजा हो गया। असल में भ्राता में जा जोड़ दिया तो जो भ्रातृज है वो होगा, और उसी से बना हुआ बिगड़ा शब्द है भतीजा। इसके बाद मामा में ए जोड़ दिया ममेरा हो गया, फूफा में ए, अ, अ, एरा जोड़ दिया तो ये फुफेरा हो गया, और मौसा में एरा जोड़ दिया तो मौसेरा हो गया, चोर चोर मौसेरे भाई। नाक में एल जोड़ दिया तो नकेल हो गया। नकेल किसको पहना, पहनाई जाती है? जो बिगड़ैल पशु होते हैं, जो ज़्यादा उछल कूद करते हैं और दुलत्तियाँ मारते हैं, उनको पहनाई जाती है। यहाँ एक और देख लीजिए जिसे हरा है, हरा क्या है? ये प्रत्यय है, तो इससे बनेगा दोहरा तिहरा, ये तो एक कॉमन है। अब देखिए यहाँ संज्ञा विशेषण दिया है और गुणवाचक विशेषण उससे कैसे बनेगा वो बताया गया है। मतलब संज्ञा या विशेषण जो शब्द हैं यहाँ दिए हुए हैं, अब उसमें आप कुछ प्रत्यय जोड़ेंगे तो इससे एक नया गुणवाचक विशेषण पैदा हो जाएगा। जैसे ठंड, ठीक है, अब ठंड में आपने आ जोड़ा बना ठंडा, प्यास में आपने आ जोड़ा बना प्यासा, भूख में आपने आ जोड़ा बना भूखा, वैसे ही पुष्प में आपने इत जोड़ दिया पुष्पित बन गया, आनंद में इत जोड़ दिया आनंदित हो गया, क्रोध में इत जोड़ दिया तो क्रोधित हो गया, ठीक है। इसके बाद फिर क्रोध में अगर आपने ई जोड़ दिया प्रत्यय के तौर पे तो बनेगा क्रोधी, बड़ी ई जोड़ेंगे। और जंगल और भार में अगर आपने क्रमशः ई जोड़ दिया तो जंगली और भारी बन जाएगा। इसी प्रकार से ई, तो भारत में आपने ई जोड़ा भारतीय हो गया, अनुकरण में आपने ई जोड़ा ई मतलब बड़ी ई रहेगी और य रहेगा, तो अनुकरण में जोड़ दिया तो अनुकरणीय हो गया, रमण में जोड़ दिया तो रमणीय हो गया। ईला को देख लीजिए, ठीक वैसे ही तो चमक में ईला जोड़ा, ये भाव में वृद्धि करते हैं, ये वाले जो प्रत्यय है ये महत्व को या जो गुण है उसको बढ़ा देते हैं। तो चमकीला, भड़कीला, रंगीला इस प्रकार से हो जाएगा। वान का मतलब यहाँ सा मतलब युक्त इसका तात्पर्य होता है किसी चीज से सक्षम, तो गुणों से सक्षम यानी गुणवान, धन से सक्षम यानी धनवान, रूप से सक्षम यानी रूपवान, ऐसे बनेगा। और ये सब क्या है यहाँ जो आप देख रहे हैं ये सारे के सारे जो है वो गुणवाचक विशेषण। गुणवाचक विशेषण का परिवार सारे विशेषणों में सबसे लंबा है। व्यक्तिवाचक विशेषण को देख लेते हैं कैसे बन रहा है। तो आप जर्मन में ई जोड़ दीजिए, जर्मन क्या है, एक संज्ञा शब्द है क्योंकि स्थान का नाम और व्यक्ति का नाम हो गया। वैसे ये जातिवाचक संज्ञा है क्योंकि जर्मन एक जाति हो गई जो कि जर्मनी के रहने वाले हैं।
तो इसमें ई जोड़ दिया, बन गया जर्मनी। गुजरात में आपने ई जोड़ दिया, गुजराती व्यक्तिवाचक संज्ञा। बंगाल में ई जोड़ दिया, व्यक्तिवाचक संज्ञा, बंगाली। इसी प्रकार से दिल्ली में आपने वाला जोड़ दिया, दिल्ली वाला, बनारस वाला, सूरत वाला, बीकानेर वाला, भुजिया वाला। तो इस प्रकार से शब्द बनते हैं। इसके अलावा देखिए साइरस पूना वाला, ऐसे शब्द हो जाते हैं। मुंबई, जयपुर, नागपुर है, इसमें आपने ई जोड़ दिया, जैसे मुंबईया, जयपुरिया, नागपुरिया, ठीक है, भागलपुरिया। और तिया, जैसे कलकतिया, तिरहुतिया, इस प्रकार से। आगे बढ़ते हैं, ये सब व्यक्तिवाचक विशेषण बनाने के अलग अलग तरीके हैं। अब यहाँ प्रत्यय जोड़ के आप क्या कर रहे हैं, संज्ञा या विशेषण को ऊनवाचक संज्ञाओं में बदल रहे हैं। कैसे? जैसे मान लीजिए आ प्रत्यय है, उसमें आपने ठाकुर जोड़ दिया, मतलब ठाकुर आपका ये संज्ञा शब्द हो गया। ठाकुर में आपने क्या जोड़ा, आ, तो ठकुरा हो गया। गांव देहात में आपने सुना है ना, इसमें आ की मात्रा लगा के ही बुलाते हैं। जैसे मान लीजिए सपोज that किसी का नाम राजेंद्र है तो राजेंद्रा बुलाते हैं, ठीक है। गांव में जो एकदम ठेठ लोग होते हैं, राजेंद्रा, महिंद्रा, सुरेशवा, ऐसे बुलाते हैं। माफ कीजिएगा किसी का नाम हो तो यहाँ बिगाड़ने की अभिलाषा नहीं है किसी की, लेकिन समझाने के उद्देश्य से बोला गया, एग्जाम्पल तो देना पड़ेगा। अब इसके बाद देखिए खाट, तो इसमें आप ई, ईया जोड़ देते हैं। खाट से आपको संतोष नहीं होता है, ईया जोड़ देते हैं तो खटिया, मचिया। और ढोलक में ई जोड़ दीजिए, ढोलकी, ऐसे हो गया। उसी प्रकार से सांप में ओल जोड़ दीजिए, सपोला हो गया। ये ओला जोड़ना चाहिए था असल में, यहाँ पे ल पे आ की मात्रा रहेगी। इसके बाद ढोल, ढोल शब्द जो है इसमें क जोड़ दिया, ढोलक हो गया। कन में आपने की जोड़ दिया, बन गया कन की, जो चावल के छोटे कण होते हैं धान के साथ। और बहू में आपने टी जोड़ दिया, बन गया बहुटी। तो जो नई वाली आती है उनको बहुटी बोलते हैं, बहुरिया बोलते हैं। तो बहू में आपने रिया जोड़ दिया, बन गया बहुरिया। और जो थोड़ी पुरानी हो जाती है, मतलब उनका घूंघट कम हो जाता है, उनको फिर बहू बोलते हैं। इसके बाद बाछा, बाछा में आपने रा जोड़ दिया तो बछड़ा बन गया। और देखिए टांग में आपने डी जोड़ दिया, टंगड़ी हो गया। कोठा में आपने री जोड़ दिया, कोठरी हो गया। टीका में ली जोड़ दिया, टिकली हो गया। और टिकली नहीं होता है असल में, टिकुली होता है। और देखिए यहाँ देखिए बच्चा है, बच्चा में आपने वा जोड़ दिया तो बचवा हो गया, गांव में बुलाते हैं बचवा ये हरावा। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ देखिए प्रत्यय में दो और दिया हुआ है। ये गुणवाचक विशेषण बनाने का ही तरीका है। तो पीछे हमने हालांकि देखा है, लेकिन कुछ शब्द रह गए थे तो उनको देख लेते हैं। जैसे लाल और हरा, ये दो शब्द है ना, इसमें आपने सा जोड़ दे, मतलब सा प्रत्यय जोड़ दीजिए, तो लाल सा और हरा सा। अब यहाँ पे वो लालसा, एक तो अभिलाषा वाली लालसा हो जाएगी, किसी चीज़ की आपको लालसा है, और लाल सा मतलब लाल रंग जैसा, इसका मतलब हो जाएगा, दोनों अर्थ हो सकता है। और हरा सा, ठीक है, हरा सा मतलब हरे के जैसा, हरे रंग जैसा। और हरा में यहाँ देखिए सोन जो शब्द है इसमें क्या किया गया, हरा जोड़ दिया गया तो सुनहरा बन गया। ऐसे कई सारे बन सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, यहाँ यही इतनी ही चीजें हैं। यहाँ देखिए प्रत्यय, मूल शब्द और कुछ सपरतीय शब्द दिए हुए हैं। अब ये कैसे होते हैं आइए देखते हैं। तो प्रत्यय जो है वो है आना, उसमें आपने मर्द शब्द मूल रूप से जोड़ा है, तो मर्द मतलब पुरुष, उसमें आपने आ जोड़ा तो बना मर्दाना। और शर्म में इंदा जोड़ दिया, बना शर्मिंदा। दर्द में नाक जोड़ दिया, दर्द की नाक निकल आई तो दर्दनाक हो गया। और आसमान में ई जोड़ दिया, आसमानी हो गया। कम में ईना जोड़ दिया, कमीना हो गया, जिसके अंदर कोई कमी ना हो। और माह में ईना जोड़ दिया, महीना हो गया। रईस में ज़्यादा जोड़ दिया, कहते हैं ना अमीर ज़्यादा रईस ज़्यादा, और एक और है, वो गाली हो जाएगी, जाने दीजिए। तो रईस ज़्यादा, अब यहाँ पे ये रईस ज़्यादा जो शब्द है, ये असल में सर सपरतीय शब्द है, ठीक। कुल मिलाकर प्रत्यय जोड़ने के अलग अलग तरीके हैं, उससे विशेषण बन रहा है, संज्ञा बन रही है या कोई नया शब्द ईजाद हो रहा है, उससे फ़र्क नहीं पड़ता, आपको नियम पता होने चाहिए। तो प्रत्ययों को याद रखिएगा, ताकि कोई शब्द दे दे और पहचानने के लिए कहे कि चार विकल्प में से इसमें से कौन सा प्रत्यय इसमें मौजूद है इस शब्द में, उसको पहचानिए। कोई शब्द आपको ना प्रत्यय जोड़ कर दे देगा, जैसे मान लीजिए आसमानी है, ठीक है, आसमानी शब्द आपको दे दिया और कहा चार विकल्प देखे कि इसमें से पहचानिए कि आसमानी शब्द में कौन सा प्रत्यय इस्तेमाल हुआ है, ऐसा प्रश्न आ सकता है। इसके बाद आगे चलते हैं, अंग्रेजी के भी कुछ प्रत्यय होते हैं, यानी यहाँ जैसे हमने प्रीफिक्स को देखा था वैसे ही सफिक्स को देखने जा रहे हैं। तो इज्म है और ईस्ट है, जैसे हिंदू शब्द है उसमें आपने इज्म जोड़ दिया, हिंदुइज्म हो गया। कम्युनिस्ट शब्द है या कम्यून शब्द है उसके साथ आपने इज्म जोड़ दिया, कम्युनिज्म हो गया। बुद्धिज्म, बुद्ध शब्द है उसके साथ आपने इज्म जोड़ दिया, वो बुद्धिज्म हो गया। जैन शब्द है उसके साथ आपने इज्म जोड़ दिया, वो जैनिज्म हो गया। शैविज्म हो सकता है, ऐसे ही सोशलिज्म हो सकता है। और देख लीजिए ईस्ट, तो ईस्ट का मतलब क्या होता है, वादी व्यक्ति। जैसे कम्यून एक विचारधारा, उसमें आपने ईस्ट जोड़ दिया, कम्युनिस्ट जो कि कम्युनिस्ट कम्यून विचारधारा का है, वामपंथी है। और बुद्ध या बौद्धिक विचारधारा का है, बुद्ध से उसका ताल्लुक है तो वो बुद्धिस्ट हो जाएगा, सोशलिस्ट हो जाएगा, ऐसे हो सकता है। अब इसके बाद पढ़ते हैं समास को, क्योंकि हमने जो प्रत्यय और उपसर्ग है उसको कंप्लीट कर लिया है। समास में अनेक शब्दों को संक्षिप्त करने की कला होती है, मतलब कई सारे शब्दों को या कम से कम दो शब्दों को आपस में जोड़कर और संक्षिप्त रूप से प्रकट किया जाता है। अर्थ में कुछ नया परिवर्तन तो नहीं होता है, लेकिन हाँ अर्थ में या तो वृद्धि हो जाएगी या कमी हो जाएगी। परिवर्तन भी हो सकता है, कुछ मामलों में परिवर्तन भी होता है। समास के हम लोग प्रकार देखेंगे अभी। और कम से कम शब्दों में अधिक से अधिक अर्थ प्रकट करना ये समास कहलाता है। ये सब भाषा के अलंकार ही हैं, अलग अलग रूपों में हम इन्हें देखते हैं। ढेर सारे शब्दों को अगर आप लिखेंगे तो आपका गद्य या जो पद्य है वो बोझिल हो जाएगा। तो इसीलिए समास का इजाद हुआ है कि आप कम शब्दों में अपनी बात को कह सकें। अब इसके बाद देखिए, दो या दो से अधिक शब्दों, शब्द का मतलब यहाँ पदों से तात्पर्य है, उनका परस्पर संबंध बताने वाले शब्द जहाँ पर प्रत्यय लोप हो जाते हैं, प्रत्ययों का लोप हो जाता है, या उन दो अधिक शब्द, दो या अधिक शब्दों को जो कि एक स्वतंत्र शब्द को बना रहे हैं, उस शब्द को सामासिक शब्द कहते हैं। तो इसका कहने का तात्पर्य ये है कि दो शब्दों का आप संयोजन कर रहे हैं तो एक तीसरा शब्द बनेगा, ये सीधी बात है। तो यही जो प्रक्रिया है इसी को समास का निर्माण कहा जाता है। ठीक है, यहाँ जो प्रक्रिया निहित है उसी को समास कहते हैं। कम शब्दों में ज़्यादा बात को कह देना, कई शब्दों को एक में समेट के एक शब्द का इजाद करना और उसमें वो सारी बात कह दी गई हो। ठीक, तो इसमें ये सब जो है ये पद कहलाते हैं, सामासिक शब्द या सामासिक पद कहलाते हैं और इनके संयोजन से बनता है समास। समास में कम से कम दो पदों का योग तो होना ही चाहिए भाई, जोड़ने के लिए कम से कम दो चीज़ें तो होनी चाहिए, एक चीज़ तो जुड़ेगी नहीं। और समास में समस्त होने वाले पदों का विभक्ति प्रत्यय लुप्त हो जाता है, तभी वो जुड़ेगा। तो संधि के नियम यहाँ भी काम करते हैं, लेकिन कुछ ही स्थानों पर।
समस्त पदों के बीच में संधि की स्थिति होने पर संधि अवश्य होती है। संधि की स्थिति अगर पैदा होती है, मतलब संधि की नौबत आती है, तो बेशक वहाँ संधि होगी। जो जिस प्रकार की संधि होगी वो आपको पहचानना होगा कि वो दीर्घ संधि है, गुण संधि है, यण संधि है, क्या है, ठीक, तो उसके हिसाब से करेंगे। और जो संस्कृत के तत्सम होते हैं उसमें तो ये नियम बहुत आवश्यक हो जाता है। अभी सारे एग्जाम्पल देखने वाले हैं। समास की प्रक्रिया से बनने वाले जो शब्द होते हैं उनको समस्त पद कहा जाता है। जैसे देशभक्ति, देश और भक्ति दो शब्द हैं, आपने कंबाइन कर दिया, बन गया देशभक्ति। अब आप एक वाक्य को ऐसे लिख रहे हैं कि जवाहरलाल नेहरू या महात्मा गांधी या नेताजी सुभाष चंद्र बोस या चंद्रशेखर आजाद और शहीद भगत सिंह, ये लोग देशभक्त थे, या शहीद आजम भगत सिंह जो थे वो एक महान देशभक्त थे। तो ये सुनने में अच्छा लग रहा है, है ना। और अगर आप ऐसे लिखें कि चंद्रशेखर आजाद और शहीद आजम भगत सिंह ये देश के भक्त थे, अपने देश के भक्त थे, तो ये थोड़ा सा वाक्य लंबा भी हो जाएगा और थोड़ा अटपटा भी लगेगा, देश का भक्त। तो इसको आपने क्या किया, कंबाइंड कर दिया, यानी समास बना दिया इसका। और देखिए मुरलीधर, ठीक, तो आप ऐसे कहिए कि भगवान कृष्ण जो हैं ये वृंदावन में मुरली को धारण करते थे और मुरलीधर के तौर पे, मुरली को धरने वाले के तौर पे जाने जाते थे, तो उसके तौर पे आप लिख सकते हैं कि उन्हें मुरलीधर के रूप में जाना जाता था। ऐसे ही कई सारे शब्द हैं। और समास पद का विग्रह करने के बाद की जो स्थिति होती है उसे पहले वाली स्थिति में लाने की प्रक्रिया जो है उसको समास विग्रह कहा जाता है। तो ये तो कॉमन सेंस की बात है। जैसे आप संधि विग्रह पढ़ते हैं ना, संधि करके आपने जोड़ा, अब उसको आप तोड़ रहे हैं तो वो संधि का विग्रह कहलाएगा। विग्रह मतलब तोड़ना। तो वैसे ही समास में भी होता है। जैसे देश के लिए भक्ति, देशभक्ति को आप तोड़ेंगे तो क्या होगा, यहाँ के लिए जो शब्द है बीच में घुस आएगा। मुरली को धारण करने वाला, राम लक्ष्मण आपने एक में कर दिया, राम लक्ष्मण भरत शत्रुघ्न चार पद भी हो सकते हैं, कोई समस्या नहीं। लेकिन आप ऐसे भी लिख सकते हैं राम क्वामा लक्ष्मण क्वामा भरत और शत्रुघ्न, या राम और लक्ष्मण भरत और शत्रुघ्न, ऐसे। और इसी प्रकार से पूर्व पद और उत्तर पद का जो कॉन्सेप्ट है वो भी आता है। मतलब समास में जो मुख्यतः दो पद इस्तेमाल होते हैं, अगर दो हैं तो, तो उसमें एक पूर्व पद होता है, एक उत्तर पद होता है। जो पहले आएगा वो पूर्व पद होगा, जो बाद में आएगा वो उत्तर पद होगा। और पहले वाले पद को वही चीज़ कही गई है, इसको क्यों दोहराया जाए। जैसे पूजा घर, ठीक, पूजा घर एक सामासिक शब्द है, मतलब ये समास के रूप में ही प्रकट हुआ है। इसमें दो शब्द हैं, पूजा और घर। तो पूजा जो है वो पूर्व पद है और घर जो है वो उत्तर पद है। ऐसे ही राजपुत्र है, राजा का पुत्र। अब इसमें राज शब्द जो है ये पूर्व पद है और पद शब्द जो है, माफ कीजिएगा, पुत्र शब्द जो है ये उत्तर पद है। ऐसे करेंगे, आगे बढ़ते हैं। संधि और समास में फर्क होता है। अब यहाँ ये प्रश्न उठेगा ना कि शब्दों को तो आप यहाँ भी जोड़ रहे हैं, तो ये तो संधि है, हम लोग अलग से समास के रूप में क्यों पढ़े? दोनों में अंतर है। क्या अंतर है? देखिए, समास में दो पदों का योग होता है, समास में दो पदों का मतलब दो शब्दों का योग होता है, और संधि में वर्णों का योग होता है, यानी अक्षर जोड़े जाते हैं। यही बेसिक डिफरेंस है और यही सबसे बड़ा अंतर है। बाकी जो है वो तो उदाहरण के तौर पे दिए गए हैं, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। समास में हमेशा दो शब्द आपस में जुड़ते हैं, जैसे आप आ, आपने पीछे देखा ना राजपुत्र, राजा का पुत्र। अब राज एक अलग शब्द है और पुत्र एक अलग शब्द है, दोनों को आपने जोड़ा तो वहां समास बन गया, बना कि राजपुत्र, ठीक। और संधि अगर आपको करनी है तो जैसे आप देखते हैं ये संधि और समास के नियमों में संधि के बारे में देख लीजिए। जैसे पवन, पवन एक शब्द है मतलब हवा, तो वायु इसका तात्पर्य। अब इसमें आप इसका विच्छेद कर दीजिए, पौ प्लस अन, पवन, ठीक है, पौ और उसके बाद अन, दोनों अलग अलग हैं। तो ये दोनों अलग अलग किसी अस्तित्व में नहीं, दोनों का कोई अर्थ नहीं है। अर्थ हो भी सकता है, ऐसा नहीं कि अर्थ ना हो। जैसे विद्या प्लस आलय, विद्यालय बनता है तो वहां भी संधि होती है, ठीक है। लेकिन मूल रूप से अगर संधि की हम परिभाषा को देखें, सिर्फ परिभाषा को देखें, एग्जाम्पल में एक्सेप्शन कई सारे हैं, यहाँ जो अपवाद है उनकी कोई कमी नहीं। लेकिन अगर मूल रूप से देखा जाए तो संधि में यही होता है कि जो दो वर्ण आपस में मिल रहे हैं उनका अस्तित्व विलुप्त हो जाता है और एक नया सामने आ जाता है, दोनों अलग अलग महत्व नहीं रखते फिर। तो पौ प्लस अन यानी पवन, ऐसे ही कई सारे हो सकते हैं। तो आगे चलते हैं, संधि के तोड़ने वाली जो प्रक्रिया होती है उसको विच्छेद कहा जाता है। समास में विग्रह किया जाता है। विच्छेद और विग्रह में फर्क है। विग्रह का मतलब यह है कि बीच में जुड़ाव तब भी होता है, मतलब दोनों एक दूसरे से संबंधित होते हैं। और विच्छेद का मतलब यह होता है कि एकदम से काट के दोनों को अलग कर देना, ये दोनों में फर्क है। अब इसके बाद आगे चलते हैं, समास के भेद देख लेते हैं क्योंकि यहीं से हमारा काम बनेगा। तो समास के भेद में अगर देखा जाए तो मुख्य रूप से सात प्रकार होते हैं, तत्पुरुष, कर्मधारय, द्विगु, बहुव्रीहि, द्वंद्व और अव्ययी भाव, ठीक है। तत्पुरुष में क्या होता है, बाद का अथवा जो उत्तर पद होता है, अभी आपने पूर्व पद और उत्तर पद देखा ना, तो जो उत्तर पद यानी बाद वाला पद होता है वो ज्यादा मुख्य होता है और दोनों पदों के बीच में कारक चिन्ह को लुप्त कर दिया जाता है, क्योंकि कारक चिन्ह रहेगा तो फिर समास बन ही नहीं पाएगा, ठीक। जैसे तुलसी कृत, अब इसमें उत्तर पद प्रधान होता है, तुलसी से कृत, ठीक। इसके बाद देखिए इसी प्रकार से शराहत है, शर से आहत, राह खर्च है, राह के लिए खर्च, राजा का कुमार यानी राजकुमार, ऐसे कई सारे हो सकते हैं। इसके बाद कर्म तत्पुरुष को देखते हैं, इसमें वैरायटी निकल आएंगी ना, तो कर्म तत्पुरुष यानी इसे द्वितीय तत्पुरुष के तौर पे भी देखा जाता है। जैसे कर्म कारक की जो विभक्ति है, कर्म कारक की विभक्ति क्या होती है, को, तो को का लोप हो जाता है। जैसे स्वर्ग प्राप्त, ये आपका समस्त पद है यानी समास इसका किया जा चुका है। इसका विग्रह करेंगे तो स्वर्ग को प्राप्त, बीच में को आएगा, वही को हमने निकाल दिया था तो ये समास के तौर पे जुड़ गया था। कष्ट पत्र, ठीक है, तो कष्ट को आपत्र प्राप्त। इसके बाद आशातीत, आशा को आशा से अतीत, से और को ये दोनों शब्द आएंगे, यहाँ पे से नहीं लिखा है लेकिन से को भी समझिएगा। इसके बाद गृहागत, गृह को आगत, सिर तोड़, सिर को तोड़ने वाला, को है ना यहाँ पे तो वो आ जाएगा। चिड़ी मार, चिड़िया को मारने वाला, चिड़ियों को मारने वाला। सिर तोड़, अभी आपने पीछे देखा। गगन चुंबी, गगन को चूमने वाला। यश प्राप्त, ठीक, तो यश को प्राप्त। ग्रामगत, ग्राम को गया हुआ। रथ चालक, रथ को चलाने वाला। जेब कतरा, जेब को कतरने वाला। इसके बाद करण तत्पुरुष को देखते हैं, जहां पर जो करण कारक की विभक्ति है से और के, उसके द्वारा को का लोप हो जाता है। कैसे?
वाग युद्ध, वाक से युद्ध, ठीक है। आचार कुशल, आचार से कुशल, मतलब यहाँ जो से शब्द है परिभाषा में कुछ खास अच्छे ढंग से नहीं दिया है, से शब्द जो है ना उसका विलुप्त हो जाता है, मतलब वो विलुप्त हो जाता है। तो वाक से कुशल, आचार से कुशल, तुलसी से कृत, तुलसीकृत हो जाएगा, कपड़े से छना हुआ कपड़ छना हो जाएगा, मुंह से मांगा हुआ मुंह मांगा हो जाएगा, रस से भरा हुआ रस भरा हो जाएगा, करुणा से पूर्ण करुणागत हो जाएगा। इस प्रकार से आपने देखा यहाँ करुणा पूर्ण होना चाहिए था। यहाँ तक हमने देखा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ कुछ और एग्जाम्पल मौजूद है, जैसे भयाकुल है भय से आकुल, रेखांकित रेखा से अंकित, शोक से ग्रस्त यानी शोकग्रस्त, मद से अंधा यानी मदांध, मन से चाह यानी मनचाहा, और सुर से रचित, सूर द्वारा रचित यानी सूर रचित। यहाँ सुर रचित लिखा हुआ है इसलिए कंफ्यूजन है, स पे बड़ी की मात्रा है, सूरदास के द्वारा रचित। तो ऐसा हमने देखा, यहाँ से का विलोप हो रहा था, तो ये जो कारक चिन्ह है ना ये साथ में जुड़े रहते हैं। संप्रदान तत्पुरुष को देख लेते हैं। चतुर्थी तत्पुरुष के तौर पे यहाँ विभक्ति वार इनका वर्णन किया गया है। इसमें जो संप्रदान कारक की विभक्ति है, और संप्रदान कारक क्या होता है, के लिए, कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए, इस प्रकार से हम लोग देखते हैं ना, तो उसमें के लिए जो सूत्र है वो संप्रदान कारक के साथ इस्तेमाल होता है। तो के लिए जो शब्द है उसका लोपन हो जाता है और बन जाता है समास। तो देखते हैं, देशभक्ति, देश के लिए भक्ति, विद्यालय, विद्या के लिए आलय, रसोई घर, रसोई के लिए घर, ठीक है, और हथकड़ी यानी हाथों के लिए कड़ी, राह खर्च, राह के लिए खर्च, पुत्र शोक, पुत्र के लिए शोक, स्नान घर, स्नान के लिए घर, ऐसे कई सारे शब्द बनेंगे। तो इसमें के लिए बार बार आया है और उसी को हमने समास जब जोड़ा तो उसका विलोपन कर दिया। ऐसे ही गौशाला है यानी गायों के लिए शाला अर्थात रहने का स्थान, सभा भवन है सभा के लिए भवन, लोकहितकारी है, इसे आप समझ सकते हैं, देव के लिए आलय, डाक डाक गाड़ी, ऐसे शब्द बनते हैं। कुल मिलाकर ध्यान दीजिएगा के लिए का विलोप यहाँ पर हो रहा है। अपादान तत्पुरुष को देख लेते हैं, इसे पंचमी तत्पुरुष कहा जाता है। तो इसमें जो अपादान कारक होता है उसकी विभक्ति से, और अपादान और संप्रदान वाला जो है ना उसमें थोड़ा सा अंतर है। यहाँ जो विभक्ति है वो है से, और वो जो से, से विभक्ति होती है उसका यहाँ अलग होने का भाव होता है, संबंध का भाव नहीं होता है। कारक में ध्यान देंगे अगर आप तो वहाँ ये दिखाई देगा कि जो अपादान तत्पुरुष होता है, मतलब अपादान कारक होता है, यहाँ कारक के रूप में देखा जाए तो वहाँ अगर से का इस्तेमाल हो रहा है तो अलग होने का भाव है। जैसे वृक्ष से पत्ते गिरते हैं तो वृक्ष से पत्ते अलग होकर गिर रहे हैं, ठीक। स्टेशन से गाड़ी छूटती है तो स्टेशन से गाड़ी क्या है, दूर जा रही है, अलग होने का भाव। अब यहाँ देखिए, दूरागत, दूर से आगत, जन्मांध, जन्म से अंधा, रण विमुख, रण से विमुख, देश निकाला, ये सब समस्त पद का यहाँ विघटन करके आपको समझाया गया है। तो ये आपने देखा, देश से निकाला, काम चोर, काम से जी चुराने वाला, नेत्रहीन, नेत्र से हीन, धनहीन, धन से हीन, पाप से मुक्त यानी पाप मुक्त, जल से हीन यानी जलहीन। अब इसके बाद षष्ठी तत्पुरुष यानी संबंध तत्पुरुष को देख लेते हैं, जिसमें कि का और के ये जो है ना, मतलब इसमें की, का, की इस प्रकार के जो शब्द हैं, अभी आप देखेंगे यहाँ का के जो है वो आ रहे हैं क्रम से, तो इनका विलोपन हो जाता है। जैसे विद्याभ्यास, तो यहाँ विधाभ्यास लिखा हुआ है, ठीक है, कोई बात नहीं। विधा मतलब अलग अलग प्रकार की जो चीजें होती हैं, मतलब गुण होते हैं, कौशल होता है, उसका विकास। तो विधा का अभ्यास, सेनापति सेना का पति, पराधीन पर के अधीन, राजा का दरबार राज दरबार, ठीक है, श्रम का दान श्रमदान, राजा का भवन राजभवन, राजा का पुत्र राजपुत्र। तो ये सब बन सकता है। यहाँ गृह स्वामी तक समझाया गया है। अधिकरण तत्पुरुष को देख लेते हैं। तो यहाँ पर जो मे और पर है वो विलुप्त हो जाता है, जैसे गृह में प्रवेश गृह प्रवेश, नरों में उत्तम नरोत्तम, पुरुषों में उत्तम पुरुषोत्तम, दान में वीर दानवीर, और लोक में मग, माफ कीजिएगा, शोक में मग्न यानी शोकमग्न, लोक में प्रिय यानी लोकप्रिय, कला में श्रेष्ठ यानी कलानिधि, लेकिन यहाँ पे कला श्रेष्ठ होगा क्योंकि जोड़ रहे हैं आप, ठीक, और आनंद में मग्न यानी आनंद मग्न। तो यहाँ तक तो हमने देखा, ये तत्पुरुष चल रहा था, अभी तक तत्पुरुष के इतने लड़के बच्चे थे। अभी देखते हैं कर्मधारय समास को। तो कर्म, कर्मधारय समास जो होता है इसमें समस्त पद का जो उत्तर पद है वो प्रधान तो होता है, लेकिन पूर्व पद और उत्तर पद में उपमान और उपमेय या विशेषण विशेष्य का संबंध भी होता है। पीछे हमने सिर्फ ये देखा कि वो प्रधान होता है, लेकिन यहाँ पर विशेषण अथवा विशेष्य का संबंध होगा या फिर उपमान और उपमेय का संबंध होगा। तो आइए देखते हैं इसे। पहचान ये है कि विग्रह करने पर दोनों के पद के बीच में है जो के समान, यहाँ ध्यान दीजिएगा, ये काफी इंपॉर्टेंट है, यहाँ दानों नहीं होगा दोनों होगा, ठीक है। तो विग्रह करने पर दोनों पद, मतलब जो पूर्व पद है और उत्तर पद है, उनके बीच में है जो या फिर के समान, इस प्रकार के शब्द दिखाई देते हैं, ठीक। तो देखते हैं नव युवक, नव है जो युवक, तो यहाँ पर है जो जो शब्द है वो छिपा हुआ है। वैसे ही पीतांबर, पीत है जो अंबर अर्थात पीला जो वस्त्र है, और परमेश्वर परम है जो ईश्वर, नील कमल नीला है जो कमल, महाआत्मा महान है जो आत्मा, कनक लता कनक की सी लता। अब यहाँ देखिए के समान या की सी, वही भाव है, की सी मतलब तुलना की गई है के समान, तो कनक के समान लता आप कह लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। प्राण प्रिय, प्राणों के समान प्रिय। वैसे ही नेक्स्ट देखिए देह लता, देह रूपी लता यानी देह के समान लता, ठीक, देह को ही यहाँ लता रूप माना गया तो इसका मतलब क्या कि उसी के जैसे। तो समानता का भाव छिपा है। कुल मिलाकर बात यह है, लाल है जो मणि लाल मणि, नीला है जो कंठ नीलकंठ, महान है जो देव वो है महादेव, बेशक है। आधा जो मर गया है वो क्या है, अधमरा है। और परम है जो आनंद वो है परमानंद, और सच्चा है जो आनंद वो क्या है, सच्चिदानंद। और सच्चिदानंद का मतलब क्या, श्री हरि विष्णु। आगे बढ़ते हैं, अगला है द्विगु। द्विगु और द्वंद्व समास जो होता है या आसपास रहता है, दोनों में अच्छी पड़ती है। तो देखते हैं इसमें द्विगु मतलब दो, दोनों, ठीक है। तो इसमें समस्त पद का जो पूर्व पद होता है वो संख्यावाचक विशेषण होता है प्रायः, ठीक है। और जब संख्यावाचक विशेषण आप पहचानना जानेंगे, परिमाणवाचक नहीं, ध्यान दीजिएगा, संख्यावाचक जिसे आप गिन सकें, चाहे वो अनिश्चित हो या निश्चित हो, उससे फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि संख्यावाचक में भी मूल रूप से दो भेद होते हैं, एक तो निश्चय संख्यावाचक होता है, दूसरा अनिश्चय संख्यावाचक होता है। लेकिन कुल मिलाकर यहाँ गिनती का भाव हो, ठीक, संख्याओं को गिनने का भाव हो, तो द्विगु कर्मधारय जो समास है वो बनता है। ये कर्मधारय यहाँ पर बेकार में जुड़ा हुआ है, द्विगु समास बनता है। कुल मिलाकर देखिए एग्जाम्पल, परिभाषा सिर्फ इतनी, परिभाषा सिर्फ इतनी है। एग्जाम्पल में देखिए, सप्त सिंधु, अब इसका जो पहला पद है उसको देखिए, पूर्व पद और उत्तर पद आपने देखा था, तो सप्त प्लस सिंधु, सप्त क्या है? सात, यानी गिनती, तो गिनती का भाव आया द्विगु समास है, सात सिंधु। दो पहर, दो यानी यहाँ पे गिनती है, यानी दो पहरों का समूह। त्रिलोक यानी तीनों लोक, तिरंगा, दुअत्री, दो आनों का समाहार। इसके अलावा पंचतंत्र, पांच तंत्रों का समूह, गिनती का भाव आएगा। पंजाब यानी पांच आबों का समूह, पांच नदियों का समूह, पंजाब का अर्थ आप यहाँ देख रहे हैं, ठीक है। पंचरत्न, पांच रत्नों का समूह। नौ रत्न, नौ रत्नों का समूह। नवरात्रि, नौ रात्रियों का समूह, ठीक है, आने वाली है। त्रिवेणी, लेकिन उससे पहले पहले श्राद्ध पक्ष आएगा, फिर आएगी नवरात्रि। चलिए देखते हैं। त्रिवेणी, तीन वेणियों का समूह। अब यहाँ वेणी का मतलब वो चुटिया नहीं होगी कि दो चोटी बांध लिया, वो नहीं, नदियों से तात्पर्य। और देख लीजिए सतसई, सात सौ दोहों का समूह। बिहारी सतसई आप देखते हैं ना, इसका जो शुद्ध तत्सम रूप होता है वो है सप्तशती। तो सप्तशती का मतलब क्या होता है? सात सौ जो पद होते हैं या दोहे होते हैं उनका समूह। इसके बाद चलते हैं आगे, बहुब्रीहि, ब्रीहि मतलब होता है चावल। तो अब यहाँ देखते हैं कि ये है क्या। देखिए, समास में आए पदों को छोड़कर अन्य किसी पद, पद की प्रधानता हो, पद भी हो सकता है और पद है तो पदार्थ होगा बेशक, तो उसकी प्रधानता हो तब उसे बहुव्रीहि समास कहा जाता है। जैसे समास में पूर्व पद तथा उत्तर पद दोनों में से कोई पद प्रधान नहीं होता, न तो पहला वाला इंपॉर्टेंट होता है न दूसरा वाला इंपॉर्टेंट होता है, तब क्या है, कोई तीसरा पद ही वहाँ महत्व रखता है या प्रधान होता है। जैसे दशानन, ठीक, अब यहाँ पर दस मुंह वाला, तो ये किसी दूसरे के लिए कहे जाते हैं। जो दोनों पद है ना वो दोनों मिलकर आपस में किसी तीसरे का भाव व्यक्त करते हैं, आप ऐसे समझिए। तो इसका अर्थ आप निकालेंगे जैसे दस प्लस आनंद, तो दस एक संख्या है और आनंद मतलब होता है मुंह, तो आप कहेंगे कि ये द्विगु समास है क्योंकि संख्या आगे रहेगी तो इसका जो सारांश है वो द्विगु के रूप में दिखाई देगा। लेकिन आपको ये भी देखना होगा द्विगु समास या बहुव्रीहि को पहचानते समय कि उनका जो मूल अर्थ है, जैसे आपने दो पहरी लिखा तो इसका मतलब यही होता है कि दो पहरों का समूह, लेकिन दश आनंद तो दस सिर वाला, ये तो बात ठीक है, लेकिन ये दस सिर वाले की उपमा किसको दी जाती थी? असल में दस सिर रावण के अलावा किसी के पास नहीं थे, तो वो जो दस सिर थे उसी की वजह से उसे जाना जाता था। तो यहाँ सीधा सीधा उसका अर्थ होगा रावण, यानी किसी तीसरे व्यक्ति की बात हो रही है। तो जब तीसरा भाव उसमें से निकल कर आ जाए तो वो वहां पर बहुव्रीहि समास कहलाएगा, तब वो द्विगु नहीं होगा। और अगर वो संख्या तक ही सीमित रह जाए और उसका मूल भाव बदले नहीं, यानी किसी तीसरे की वहां बात ना हो, तब वो द्विगु समास होगा। ये ध्यान रखिएगा। तो अब देखिए इसमें आगे बहुव्रीहि समास की कुछ विशेषताएं होती हैं। इसमें विशेषता में विशेषता नंबर वन ये है कि दो या दो से अधिक पदों का ये समास होता है, दो से ज्यादा भी हो सकते हैं, और इनका विग्रह शब्दात्मक या पदात्मक नहीं होकर वाक्य आधारित होता है, ठीक है, वाक्य पर आधारित होता है। और अधिकतर पूर्व पदकर्ता कारक होता है या विशेषण होता है। इनकी पहचान करने का तरीका बताया गया है ताकि इन गुणों के आधार पर आप पहचान सकें। इस समास से बने हुए पद विशेषण होते हैं, ठीक है, अतः इनका जो लिंग है वो विशेष्य के हिसाब से होता है। विशेष्य जिस लिंग का है, वो स्त्री है, पुरुष है, नपुंसक है, जो भी है, तो उसके अकॉर्डिंग होगा। और इसमें पदार्थ, और पदार्थ कैसा, तीसरा पदार्थ, दो तो पहले से ही है, पूर्व पद और उत्तर पद, तो उसके अलावा जो थर्ड कंपोनेंट है वो यहाँ इंपॉर्टेंट होता है। अब देखते हैं यहाँ कैसे विग्रह होता है, कैसे समास बनता है। तो समस्त पद में प्रधानमंत्री को आप देख रहे हैं, ठीक है, तो मंत्रियों में जो है प्रधान, ये क्या है? प्रधानमंत्री। पंकज, पंक से जो पैदा हो, अब पंकज जो शब्द है ये किसके लिए इस्तेमाल करते हैं? कमल। तो यहाँ तीसरे व्यक्ति की बात हो रही है। वैसे ही अनहोनी, ठीक, न होने वाली घटना, निशाचर, निशा में विचरण करने वाला अर्थात राक्षस, हालाँकि कुछ जीव भी निशाचर होते हैं। इसके बाद चौलड़ी, चौलड़ी का मतलब क्या होता है? माला, हार जो होता है उसको कहा जाता है। लेकिन कैसा हार? जिसमें कि चार लड़ियां हों। चार लड़ियों का मतलब समझ रहे हैं, ऐसे चेन जो है वो चार अलग अलग गई है और उसको एक स्थान पे ऐसे कंबाइंड किया गया है लॉकेट के द्वारा। काफी सुंदर होता है ये। तो इस प्रकार से। इसके अलावा विषधर, विषधर जो है ये भुजंग को मतलब सर्प को आमतौर पे कहा, कहा जाता है, तो विष को धारण करने वाला। तो विष को धारण करने वाले तो कई लोग हैं, लेकिन यहाँ पर सांप से तात्पर्य होता है। मृगनयनी यानी मृग के समान नेत्रों वाली, अर्थात ये सुंदर स्त्री के लिए उपमा दी जाती है। अब यहाँ थोड़ा सा दोषारोपण ये किया जा सकता है कि हर सुंदर स्त्री की आंखें हमेशा सुंदर हो, मतलब हिरन के समान सुंदर हो, ये आवश्यक नहीं है। कुछ लोग गोराई मतलब जो गोरा रंग होता है उसको सुंदरता मान लेते हैं, कुछ लोग शारीरिक कदकाठी को सुंदरता मान लेते हैं और कुछ लोग आत्मा की सुंदरता देखते हैं। तो प्रश्न ये है कि सुंदरता कैसी है, तब उसी के आधार पर तय होगा कि वो मृगनयनी है या कमलनयनी है, ये सब चीज़ें। इसके बाद आगे चलते हैं, द्वंद्व समास को देख लेते हैं, जिस समस्त पद में दोनों पद प्रधान हो। मतलब द्वंद्व का तात्पर्य क्या है कि दो बराबरी के योद्धा वहां पे भिड़ रहे हैं आपस में। पुराने समय में महाभारत काल में विशेष रूप से, यानी उत्तर वैदिक काल के बाद का जो समय था, महाजनपद काल आप समझ लीजिए, तो उस समय का जो टाइम पीरियड था उस समय द्वंद्व बड़े फेमस थे। बड़े बड़े मल्ल योद्धा होते थे, खासतौर पे ये जो यूपी बिहार का क्षेत्र था, यूपी बिहार ही सिर्फ नहीं, पंजाब हरियाणा वाला जो पूरा उधर का झेलम और सिंधु तक का तटवर्ती भाग था, तो वो पूरा जो एक मैदानी इलाका बीच में डेवलप हुआ था, यहाँ मल्लों की कोई कमी नहीं थी। और ये मल्ल योद्धा इस प्रकार से लड़ते थे कि दोनों जो भिड़ते थे, दो ही आपस में लड़ेंगे, क्योंकि कुश्ती या जो इस प्रकार के खेल होते हैं उसमें दो ही लड़ते हैं आपस में। वो डब्ल्यू डब्ल्यू ई या डब्ल्यू डब्ल्यू एफ वाली रेसलिंग नहीं होती है कि तीसरा भी आके उसमें इन्वॉल्व हो जाता है और सब पटका पटकी करने लगते हैं। तो द्वंद्व के कुछ नियम कायदे होते हैं। अब इसमें दो योद्धा आपस में युद्ध करेंगे और निर्णय ये होगा कि या तो एक योद्धा मर जाएगा और दूसरा जीत जाएगा, और नहीं तो फिर जो दूसरा मरने के कगार पे पहुंच गया है उसको क्षमादान मांगना होगा। और क्षमादान पहले के समय में मृत्यु से भी ज़्यादा निकृष्ट होता था, इसलिए लोग मरना पसंद करते थे। तो आपने बहुत सारे द्वंद्वों का एग्जाम्पल, जैसे दुर्योधन और भीम के बीच में द्वंद्व हुआ था, और यहाँ भीम और जरासंध के बीच में द्वंद्व हुआ था। ऐसे ही भगवान कृष्ण जब गए थे मथुरा कंस के इन्विटेशन पे, तो वहाँ भी जो मल्ल योद्धा थे उनके साथ इनका द्वंद्व होता है। तो ऐसे युद्धों में प्रायः एक ही परिणाम होता है कि एक मरेगा दूसरा जीत जाएगा। तो यहाँ द्वंद्व में क्या है कि दोनों बराबरी के लगभग होते हैं, थोड़ा बहुत का उन्नीस बीस का फर्क होता है, तो दोनों महत्वपूर्ण होते हैं। पूर्व पद भी महत्वपूर्ण होता है और उत्तर पद भी महत्वपूर्ण होता है। जैसे रात दिन, ठीक, रात रात दिन क्या है, ये समस्त पद है, यानी इसका समास किया जा चुका है। अब इसमें रात भी इंपॉर्टेंट है और दिन भी इंपॉर्टेंट है, आप किसी एक को ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं कह सकते, दोनों का अपना अपना महत्व है, तो इसलिए यहाँ पर द्वंद्व समास।
सुख दुख दोनों जिंदगी में आवश्यक है और दोनों महत्वपूर्ण है, तो सुख और दुख ये भी द्वंद्व समास है। दाल और चावल, ठीक, दोनों इंपॉर्टेंट है। आप ऐसा नहीं कह सकते कि दाल मेरे लिए इंपॉर्टेंट है, हो सकता है किसी की पसंद अलग हो, वो अलग चीज़ है, लेकिन दोनों भोजन का हिस्सा है और दोनों का समान महत्व है, ठीक। तो दाल और चावल, भाई और बहन, माता और पिता, ऊपर नीचे सब ऐसे ही हैं। इसमें जो दोनों पद हैं वो दोनों इंपॉर्टेंट हैं। जैसे माता पिता, माता जितनी इंपॉर्टेंट है उतना ही पिता भी इंपॉर्टेंट है। लोग माँ को सर्वश्रेष्ठ मानते हैं, ठीक है, जन्मदात्री होती है, उस मामले में वो सर्वश्रेष्ठ है और संतान की पहली जो ज़रूरतें होती हैं उनका ध्यान वही रखती है, लेकिन पिता का संरक्षण वो भी बेशकीमती होता है। तो दोनों की इंपॉर्टेंस बराबर है, फिफ्टी फिफ्टी, ठीक। इसके बाद देखिए ऊपर नीचे, ऊपर और नीचे, गंगा और यमुना। इसके बाद देखिए दूध दही यानी दूध और दही, आयात निर्यात, आयात और निर्यात, देश और विदेश, ऐसे ही आना और जाना, राजा रंग, ये सब हैं द्वंद्व समास के एग्जाम्पल। आगे बढ़ते हैं, अव्ययी भाव को देख लेते हैं भाई। तो अव्ययी भाव का मतलब ये होता है कि पहला पद जो है वो अव्यय होता है, शब्द के रूप में वो क्या होता है, अव्यय होता है, और दूसरा पद संज्ञा होती है। ध्यान दीजिएगा, पहला पद जो है, दो पद अगर हैं समास में तो पहला पद अव्यय होगा, इसीलिए इसमें जो भाव है वो कैसा होता है, अव्यय का भाव होता है, इसीलिए इसका नाम भी है अव्ययी भाव। और दूसरा पद होता है संज्ञा। तो सीधा सीधा इसमें यह है कि समस्त पद में अव्यय के अर्थ की ही प्रधानता रहती है, मतलब ये अव्यय जो है ना ये हावी हो जाता है, संज्ञा पर बीस पड़ता है और ये पूरे शब्द को कवर कर लेता है। जैसे प्रतिदिन, ठीक, प्रतिदिन, प्रत्येक, ये आप देख लीजिए। और यथाशक्ति, यथाशक्ति यानी शक्ति के अनुसार, आजन्म, जन्म पर्यंत, यथारुचि, रुचि के अनुसार, के अनुसार, के प्रति, ऐसे जो यहाँ पे बीच में जोड़ने वाले शब्द हैं वो आपको दिखाई देंगे। जैसे भर पेट, पेट भर के, यथाविधि, विधि के हिसाब से, बालकम, यहाँ पे बा कलम है असल में, तो कलम के साथ, प्रत्यक्ष, अक्ष के प्रति, बेशर्म, बिना शर्म का, समक्ष यानी अक्ष यानी नेत्रों के सामने, बदस्तूर यानी दस्तूर के साथ, ब जो है ये उपसर्ग है, हमने अभी पीछे देखा है। ऐसे ही कई सारे हैं, जैसे आप देखें यथार्थ है, तो यथार्थ का मतलब क्या, जो अर्थ के हिसाब से हो, बतौर यानी तौर के साथ, तौर तरीके के साथ, यथाकर्म यानी कर्म के हिसाब से, ये सब हम लोग अव्ययी भाव को देख रहे हैं, ध्यान दीजिएगा। यथाशीघ्र यानी जितना जल्दी हो सके, यानी जितना शीघ्र हो सके, बेकाम यानी बिना काम का, बेलाग यानी बिना लाग यानी बिना अवलंबन का, सहारे का, उपकूल यानी कूल के पास, किनारे के पास, ये हमने देखा। संधि को देख लेते हैं। तो संधि की परिभाषा के हिसाब से अगर देखा जाए तो दो वर्णों के मेल होने से जो विकार उत्पन्न होता है, मतलब शब्द में जो विकार उत्पन्न होता है उसको संधि कहते हैं। दूसरे अर्थ में संधि का सामान्य अर्थ होता है जोड़ना या मेल करना। तो दो अक्षर मिलते हैं, तीसरे शब्द की रचना होती है, या दो शब्द भी मिलते हैं और तीसरा एक नया शब्द बन जाता है, नया शब्द बन जाता है, तो उसको संधि कहा जाता है। संधि में समास भी समावेशित हो जाता है, लेकिन समास में संधि को हम समावेशित नहीं कर सकते, संधि के नियमों को लगा सकते हैं, वो अलग चीज़ है। हिम प्लस आलय हिमालय, ये संधि है, ठीक, कौन सी संधि है आप बताइए, दीर्घ संधि है। अत्यधिक, अति प्लस अधिक, ये भी संधि है। अब इसका संधि विच्छेद आपने कर दिया। संधि के भेद होते हैं, अब तीन मोटे भेद होते हैं, उसके अंदर बहुत सारी वैरायटी होती है। स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि, ये तीन मुख्य प्रकार हैं। जैसे अलंकार में आपने शब्दालंकार और अर्थालंकार देखा था, ठीक वैसे ही।
तो देखिए स्वर संधि में दो स्वरों से उत्पन्न विकार होता है। नाम ही है स्वर संधि, तो नाम के हिसाब से हम लोग काम करेंगे। दो स्वरों से उत्पन्न विकार होता है और जो रूप परिवर्तन होता है उससे बनने वाली संधि को स्वर संधि कहा जाता है। जैसे विद्या प्लस अर्थी। अब यहाँ आप कहेंगे कि स्वर कहाँ है, तो स्वर के उच्चारण में जब आप किसी शब्द का उच्चारण करते हैं ना, तो उसमें जो अंतिम आपका राग निकलता है या स्वर निकलता है वही ये बताता है कि व्यंजन है या स्वर है। जैसे विद्या, आ का उच्चारण हो रहा है तो ये आ क्या है, आ, अ, इस प्रकार के जो शब्द होते हैं, वर्ण होते हैं, वो असल में स्वर में आते हैं। और फिर यहाँ आप देख रहे हैं अर्थी, तो अर्थी में पहले ही अ आ गया, तो ये स्वर है। तो दो स्वरों का समायोजन हो रहा है और कुछ नया बन रहा है, ठीक, रूप परिवर्तन हो रहा है विद्यार्थी। वैसे ही सूर्य, अ का उच्चारण हो रहा है सूर्य, तो अ का उच्चारण यहाँ हुआ और उदय, उ जो है ये भी आपका स्वर है, दोनों का समायोजन हुआ तो बन गया सूर्योदय। इसके बाद मुनि प्लस इंद्र, मुनि यानी छोटी ई का उच्चारण हो रहा है और इंद्र में छोटी ई पहले से ही है, तो यहाँ दोनों जो ई है ये आपस में जुड़ेंगी तो बन जाएगा मुनीन्द्र, यानी बड़ी ई बन जाएगी इस प्रकार से। तो यहाँ स्वरों का संयोजन होता है। पांच भेद इसके होते हैं भाई स्वर संधि के: दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यण संधि और अयादि संधि, ठीक इस प्रकार से। दीर्घ संधि में क्या होता है, तो दो स्वर जो हैं, दो स्वर्ण, जो यहाँ पे स्वर्ण लिखा हुआ है इसकी जगह पे आप सवर्ण कह लीजिएगा, ठीक। तो दो सवर्ण स्वर मिलकर आपस में दीर्घ हो जाते हैं और वो स्वर अगर लघु हैं तो दीर्घ हो जाएंगे, उसमें से एक दीर्घ है और दूसरा लघु है तो भी वो दीर्घ हो जाएगा। दीर्घ संधि की ये विशेषता है, यानी बड़ी की मात्रा लगेगी। जैसे अ, आ, इ, ई, उ, उ, री, इसके बाद वे ही ह्रस्व या दीर्घ के साथ मिलकर आ, ई, उ, री इस प्रकार से हो जाते हैं। तो ये हम लोग जब एग्जाम्पल के तौर पे देखेंगे तो बेहतर समझ में आएगा। जैसे अ प्लस अ बराबर होता है आ, ये दीर्घ संधि का नियम है। तो अत्र प्लस अभाव, अत्राभाव, अत्र में अ का उच्चारण है, अभाव में पहले ही अ दिया हुआ है और दोनों जब अ जुड़ा तो बन गया आ। वैसे ही कोण में आपने अर्क जोड़ दिया, कोण इसमें लास्ट में अ का उच्चारण हो रहा है, कोण और अर्क, ठीक। तो अर्क का मतलब जानते हैं क्या होता है? अर्क का मतलब मदार का पौधा होता है और उसके अलावा भगवान सूर्य को भी अर्क कहा जाता है। तो यहाँ पर ये कोणार्क का जो सूर्य मंदिर आप देखते हैं ना, ये भगवान सूर्य के नाम से ही जुड़ा हुआ है। तो ये आपने देखा कोण प्लस अर्क बराबर कोणार्क, यहाँ आ की मात्रा बनी। वैसे ही आ और अ, जैसा कि पीछे बताया गया था कि एक दीर्घ रहेगा दूसरा ह्रस्व यानी छोटा मात्रा या शब्द रहेगा, तो भी उसका जो परिणाम है वो दीर्घ के रूप में सामने आएगा, क्योंकि हम पढ़ रहे हैं दीर्घ संधि। तो आ और अ को जोड़ेंगे तो आ हो जाएगा। वैसे यहाँ आप देख रहे हैं विद्या प्लस अर्थी, विद्या में आ का उच्चारण हो रहा है, विद्या आ का उच्चारण हुआ, और अर्थी उसमें अ है तो आ और अ जुड़ा तो विद्यार्थी, अंत में आ का उच्चारण हुआ। वैसे ही लज्जा और अभाव, तो लज्जा आ का भाव है और अ पहले शुरुआत में दिया है तो आ और अ जुड़कर लज्जा भाव हो गया। वैसे ही अ और आ जुड़कर भी आ ही बनेगा, जैसे शिवालय हो गया।
शिव प्लस आलय, शिव अ का उच्चारण हो रहा है और आलय आ पहले ही दिया हुआ है तो अ और आ जोड़ेंगे तो भी आ बनेगा। ये हमने देखा। उसके बाद देख लीजिए यहाँ कुछ और चीज़ें दी, जैसे भोजन प्लस आलय है। और इसी प्रकार से ये तो अ और आ का हमने देखा, छोटी ई का भी हो सकता है, जैसे छोटी ई दो बार है और इसको आपने जोड़ा तो बड़ी ई बन जाएगी, जैसे गिरी प्लस इंद्र, गिरी मत गिरी जो शब्द है उसमें छोटी ई है और इंद्र में छोटी ई पहले से ही दिख रही है, दोनों को जोड़ेंगे तो गिरीन्द्र बन जाएगा, गिरीन्द्र, र पे बड़ी की मात्रा। वैसे ही गिरी प्लस ईस है, ठीक, तो इसमें बड़ी ई का समायोजन है, गिरी में छोटी ई है और ईश में बड़ी ई है, तो छोटी ई और बड़ी ई जुड़ेगी तो गिरीश हो जाएगा। मही और इंद्र है तो मही मतलब पृथ्वी होता है और इंद्र मतलब राजा होता है शाब्दिक तौर पे, तो यहाँ इंद्र में छोटी ई है और मही जो शब्द है उसमें बड़ी ई का उच्चारण है, तो बड़ी ई और छोटी ई जुड़ेगी तो बड़ी ई हो जाएगी। ये सब है। और ऐसे ही बड़ी ई और बड़ी ई जोड़ेंगे तो भी बड़ी ई हो जाएगा। यहाँ देखिए पृथ्वी, ठीक है, बड़ी ई का उच्चारण है और ईश में बड़ी ई दिख ही रही है साबुत एकदम, तो पृथ्वीश हो जाएगा, बड़ी ई यहाँ साफ साफ झलक रही है। किसी भी शब्द में कौन सा वर्ण या कौन सा स्वर छिपा हुआ है ये जानने के लिए उसका थोड़ा सा अच्छे से उच्चारण करिए। उच्चारण करेंगे तो आपकी जबान ही आपको बता देगी कि वहां पर कौन सा वर्ण छिपा हुआ है या उसका मूल भाव क्या है। छोटा ऊ और छोटा ऊ जोड़ेंगे तो बड़ा ऊ बन जाएगा, जैसे भानु प्लस उदय भानुदय हो जाएगा। बड़ा ऊ और छोटा ऊ जोड़ेंगे तो भी बड़ा ऊ ही बनेगा, जैसे स्वयंभू प्लस उदय तो स्वयंभूदय हो जाएगा, ठीक। ऐसे ही पितृ प्लस ऋण हो जाएगा पितृण। यहाँ पर क्या हो रहा है, छोटी री जो है वो आपस में जुड़ रही है। री भी जो है वो दो वेराइटी की होती है, एक तो ये वाली होती है जिसे कि हम सामान्य री कहते हैं। पहले क्या था कि हिंदी वर्णमाला में एक और री पाई जाती थी, आजकल वो प्रचलन में नहीं है, वो दिखती थी कुछ ऐसी, इसके नीचे एक और ऐसे रहता था। ये वाली जो है ये छोटी री कहलाती थी, ये वाली बड़ी री कहलाती थी। तो आमतौर पे जब आप इसका संधि करते तो यहाँ पर पितृ ऋण जो है ये पितृण हो जाता, मतलब बड़ी री की मात्रा एक और ऐसे लगती, त्र में आप ऐसे लगाते हैं ना त्रि, ठीक है, एक और लगाते ऐसे। तो बाद में क्या हुआ कि जो भाषा समिति है हमारी हिंदी भाषा की, आज हिंदी दिवस भी है जिस दिन हम इस वीडियो को बना रहे हैं, तो उसने क्या किया कि ये जो बड़ी री वाला प्रचलन है इसको खत्म कर दिया और कहा कि भाई बड़ी और छोटी दोनों के लिए इसी का इस्तेमाल होगा। तो इतना हमने देखा। इसके बाद गुण स्वर संधि को देख लेते हैं, मतलब गुण संधि सीधे सीधे स्वर का ये सब प्रकार है। तो यहाँ पर अ या आ के बाद ई या ई या उ और उ आए या री आए तो दोनों मिलकर ए ओ अर हो जाते हैं। अब कैसे होगा आइए देखते हैं। जैसे अ और ई जोड़कर ए होता है, देव में इंद्र जोड़ दिया तो देवेंद्र हो गया, अ में ई जोड़ दिया तो ए हो जाता है, जैसे देव प्लस ईस देवेश, ये इंद्र का ही पर्यायवाची। आ में ई जोड़ेंगे तो भी ए आएगा, जैसे महा और इंद्र, ठीक है, महा में आ का उच्चारण है और इंद्र में ई का उच्चारण है तो ये महेंद्र हो जाएगा। अ में उ जोड़ेंगे तो ओ हो जाएगा, ठीक है, अ में उ जुड़ेगा तो ओ हो जाएगा, जैसे चंद्र और उदय, चंद्र अ का उच्चारण यहाँ पे है और उदय तो उ है वहां पे, दोनों को जोड़ेंगे तो क्या हो गया चंद्रोदय।
अ में ऊ जोड़ेंगे, बड़ा ऊ तो भी ओ होगा, जैसे समुद्र में ऊर्मी जोड़ दिया तो समुद्रोर्मी हो जाएगा, समुद्रोर्मी हो जाएगा, असल में यहाँ ओ का उच्चारण होगा। और आ में आपने छोटा ऊ जोड़ा, जैसे महा उत्सव, ठीक है, तो महोत्सव हो जाएगा। इसी प्रकार से अ में री जोड़ दिया तो अर बनेगा, जैसे देव, देव और ऋषि, ठीक है, देव अ का उच्चारण हो रहा है और ऋषि में शुरुआत में री लिखा हुआ है, तो आप अ और री को जोड़ रहे हैं तो ये बन जाएगा अर, यानी देवर्षि, देवर्षि, ठीक है, तो अर इसमें मिला हुआ है। और आ में री जोड़ेंगे तो भी अर बनेगा, जैसे महा प्लस ऋषि, महा में आ की मात्रा का उच्चारण हो रहा है और ऋषि जो है उसमें री है ही है, तो इसका जो है ये भी महर्षि हो जाएगा, यहाँ भी अर का उच्चारण होगा। इसके बाद वृद्धि संधि को देखते हैं। तो वृद्धि संधि जो होती है उसमें नियम कैसे पहचानेंगे हम? यहाँ पर अ या आ के बाद ए या ए आता है और दोनों के स्थान पर ए तथा ओ या अ आए तो दोनों के स्थान पर क्या होता है, अ हो जाता है। अब इसको समझने के लिए जरा एग्जाम्पल देखिए। अ और ए अगर जुड़ते हैं, अ और ए को अगर जोड़ेंगे तो ए हो जाएगा, जैसे कि नव प्लस एक, माफ कीजिएगा यहाँ एक है तो एक प्लस एक, एक एक, ठीक। इसी प्रकार से अ में अगर ए ही, माफ कीजिएगा, अ में अगर ए जोड़ दे, ये ए है और ये ए है, ध्यान दीजिएगा, ठीक, दोनों में फर्क है। तो अगर अ में ए जोड़ दे तो भी ए बनेगा, जैसे महा नौ प्लस ऐश्वर्य, ठीक, तो नौ प्लस ऐश्वर्य नवैश्वर्य हो जाएगा। और इसमें यहाँ आप देख रहे हैं आ में ए जोड़ेंगे तो भी ए होगा, जैसे महा प्लस ऐश्वर्य महाऐश्वर्य हो जाएगा। और सदा में ए जोड़ दिया सदैव हो जाएगा। ऐसे कई सारे बनेंगे। अ में अ में अ जोड़ा तो अ बनेगा, जैसे परम औषध है। इसके अलावा आ में ओ जोड़ा तो अ बनेगा, महोजस्वी है। और आ में अ जोड़ दिया, अभी तक तो ओ जोड़ रहे थे, अभी अ जोड़ दिया तो महोषध हो जाएगा। ये सब चीज़ें हम लगातार इन्हें देख रहे हैं। इसके बाद देखिए यण संधि। तो यण संधि में नियम यह होता है कि ई ई मतलब छोटी ई बड़ी ई, छोटा ऊ बड़ा ऊ और री के बाद कोई भिन्न स्वर आए, कोई अलग स्वर आ जाता है तो छोटी ई बड़ी ई का यू हो जाता है, छोटा ऊ बड़ा ऊ का व हो जाता है, व के नीचे हलंत रहेगा, और री का र हो जाता है, र के नीचे छोटा सा हलंत रहेगा। अब इन्हें ध्यान से देखिए, यहाँ पर ई प्लस अ है इज इक्वल टू य हो जाएगा, यानी यदि प्लस अपि यद्यपि। ई प्लस ये है, माफ कीजिएगा, ई प्लस ए है यानी ये हो जाएगा प्रति प्लस एक प्रत्येक। ई प्लस आ है, इस, इसका जो यहाँ सारांश है वो या हो जाएगा, यानी अति प्लस आवश्यक अत्यावश्यक। देवी प्लस ऐश्वर्य है देवैश्वर्य हो जाएगा। इसके अलावा अनु प्लस अवय है, माफ कीजिएगा, अनु प्लस अव है, इसका अन्वय हो जाएगा। इसी प्रकार से स्वागत हो जाएगा, अनुवीक्षण हो जाएगा, वधु आगमन हो जाएगा, वध्वागमन इसका होता है, अनुएषण हो जाएगा। यहाँ जो सारणी बनी है उसको ध्यान दीजिएगा, ई और अ जोड़ेंगे तो यह होगा, ई और एक जोड़ेंगे और इसमें एक नया शब्द आकर जुड़ेगा तो ये, ये या यहाँ पे देखें ये हो जाएगा। ई में आ जोड़ेंगे तो या हो जाएगा। इसी प्रकार से ई ए और एक और अनदर जुड़ेगा तो यह हो जाएगा। इसमें जो तालिका बनी है इसे आप चाहें तो नोट कर सकते हैं, ये काम की है, इससे आपको जोड़ने के नियम पता चलेंगे। इसके बाद आगे चलते हैं।
देखिए इसमें अयादि जो स्वर संधि है उसका पांचवा और अंतिम प्रकार हम देखेंगे। तो इसके कुछ नियम है, जैसे कि ए ए औ के बाद कोई भिन्न स्वर आए तो क ए ए का ए हो जाता है, मतलब क का मतलब यहाँ पे ना भाग से है, तो ए जो है उसका ए हो जाएगा। अगर ए है तो आय हो जाएगा, मतलब ए का उच्चारण जो है ये अगर रहेगा तो आय हो जाएगा ऐसे। ओ है तो औ हो जाएगा, औ है तो आओ हो जाएगा। जैसे ए और अ जोड़ा तो ए हुआ, ए और अ, अ जोड़ा मतलब ए और अ जोड़ा तो आय हो गया। वही चीज़ आपको समझाई गई है। अ और उ जोड़ा तो आउ हो जाएगा। तो ये सूत्र हैं, जैसे मैथमेटिक्स में फार्मूला होते हैं ना वैसे ही है। इन सूत्रों के सहारे आप शब्दों को हल कर सकते हैं। इसके बाद कॉम्बिनेशन ऑफ कॉन्सोनेंट यानी व्यंजन संधि को देखेंगे और व्यंजन संधि में व्यंजनों के मेल से उत्पन्न विकार होता है, या तो व्यंजन से व्यंजन का मेल होता है, नहीं तो कम से कम एक स्वर के साथ एक व्यंजन का मेल होता है। तो इससे जो विकार उत्पन्न होता है उसको व्यंजन संधि कहते हैं। इसके नियम होते हैं। नियम यह है कि जो म वर्ण होता है उसका, उसके बाद क से म तक कोई वर्ण हो, म का अनुस्वार तथा बाद वाले वर्ण का जो पांचवा, यहाँ ध्यान दीजिएगा, म का अनुस्वार अथवा बाद वाले वर्ण का वर्ग का पांचवा वर्ग वर्ण हो जाता है। यहाँ वर्ग और वर्ण दो शब्द हैं। वर्ग का तात्पर्य होता है कि जो लाइन आप लिखते हैं, जैसे क ख ग घ अंग्या, ठीक, च छ ज झ इया, तो ये क वर्ग च वर्ग ऐसे कहलाता है। तो उस वर्ग की बात हो रही है और उसके अंदर जो पांच अक्षर पाए जाते हैं उनको वर्ण कहा जाता है, पांच पांच वर्ण। तो ऐसा हम देख रहे हैं। अब इसके बाद सम प्लस कल्प जैसे संकल्प है, इसे आप देखें, सम प्लस गत है संगत है, सम प्लस पूर्ण है, ये सब व्यंजन संधि के एग्जाम्पल हैं, इन्हें आप देख रहे हैं। कंठ से उच्चार उच्चारित होने वाले जो शब्द हैं उन्हें आप देखें, जैसे क ख ग घ अंग। इसके बाद देखिए यहाँ पर तालव्य, तालव्य मतलब तालु से उच्चारण होने वाले, तो च छ ज झ इया, ये क्या है, क ख ग घ अंग्या है, ये ड नहीं है अंग्या है, ऐसे लिखा जाता है। इसके बाद मूर्धन्य जो होता है ये मूर्धा से, जो कटोरी जैसा मुंह में अंदर संरचना होती है ना ऊपर के तालु में, उसको मूर्धा कहा जाता है। तो मूर्धा से जो उच्चारण होता है उसमें आप देखें कि ट ठ ड ढ अ, इसके अलावा ड ढ, इस प्रकार के जो शब्द हैं मतलब वर्ण हैं वो इस्तेमाल होते हैं। दंत यानी दांत का सहारा लेकर उच्चारित किए जाने वाले जो है उसमें त थ द, आप बोलेंगे ना तो आपकी जो जीभ है वो वहाँ वहाँ पहुंचेगी। जीभ इसमें मेन कंपोनेंट है, लेकिन वो जहाँ जहाँ स्पर्श करे उसी के आधार पर तय होता है। तो दंत यानी दांत को स्पर्श करेगी, आप त बोलेंगे और आपसे कहा जाए कि जीभ दांत से नहीं लगनी चाहिए और त बोलिए, आप बोल सकते हैं, नहीं बोल पाएंगे। तो वही चीज़ ओष्ठ यानी ओठ का इस्तेमाल करके जो उच्चारण किए जाते हैं, जैसे ए है, इसके अलावा फ है, ब है, भ है, यहाँ जीभ बहुत ज़्यादा काम नहीं करती है, सिर्फ हवा निकलती है मुंह से और ओठ उसी हिसाब से आकार लेते हैं। तो ये चीज़ें हैं। अब इसके बाद नीचे दिया है कि क च ट त प के बाद अगर य या म आए, माफ़ कीजिएगा न या म आए, तो ये क्रमशः इनके अंदर हलंत लग जाता है। जैसे क है, च है, ट है, मतलब शब्द वही है, वर्ण वही है, लेकिन नीचे हलंत लगा हुआ है। जैसे वाक प्लस मय वांगमय हो जाएगा, अप प्लस मय अम्मय हो जाएगा, ठीक है, अपमय हो जाएगा असल में, और षड और मार्ग षडमार्ग हो जाएगा। इसके अलावा जगत प्लस नाथ जगन्नाथ हो जाएगा, उन प्लस नति उन्नति हो जाएगा, और षड प्लस मास षडमास हो जाएगा। ऐसे शब्द बनते हैं। यहाँ भी कंठ्य तालव्य और ओष्ठ वाला दिया हुआ है, तो हमने पीछे देख लिया है, दोबारा रिपीट करने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ देखिए।
क, च, ट, त, प के बाद किसी वर्ण या किसी वर्ग या तृतीय, मतलब किसी भी वर्ग का, यहाँ ये कहने का तात्पर्य है कि क, च, ट, त, प जो है ये वर्ण है, इनके बाद किसी भी वर्ग का तृतीय या चतुर्थ वर्ण आए, जैसे कि या, य, य, र, ल, व, इस प्रकार का आए, तो वो जो क, च, ट, त, प है उसके साथ हलंत लग जाएगा। मतलब हलंत लगा के जो यहाँ वर्ण है उसका तीसरा वर्ण हम लोग बनाएंगे, जैसे दिक प्लस गज, दिक, दिक मतलब होता है दिशा और गज मतलब यहाँ पर हाथी से तात्पर्य है, लेकिन गज का मतलब बलशाली भी, तो चारों दिशाओं में बलशाली दिग्गज। इसके अलावा सतवाणी, सदवाणी, अच प्लस अंत, अजंत, यहाँ अच नहीं होगा अज होगा, ठीक। इसके बाद षट प्लस दर्शन, षट दर्शन हो जाएगा, अ प्लस ईंधन, अबिंधन हो जाएगा, तत् प्लस रूप, तद्रूप हो जाएगा, ऐसे कई सारे शब्द बन सकते हैं। इसके बाद विसर्ग संधि को देख लेते हैं। तो विसर्ग संधि के साथ स्वर या व्यंजन के मेल से जो विकार उत्पन्न होता है, मतलब विसर्ग के साथ, विसर्ग का मतलब समझ रहे हैं, जो बिंदियां लगाते हैं आप, दो दो बिंदियां लगाते हैं ऐसे अह की मात्रा, तो ये जो दो बिंदियां होती हैं इनके साथ अगर स्वर और व्यंजन का मेल हो जाए और एक नया शब्द पैदा हो जाए, मतलब शब्द में विकार निकल आए, तो इसे विसर्ग संधि कहा जाता है। ठीक, अब इसका सीधे एग्जाम्पल देखते हैं। यदि विसर्ग के पहले अ आता है तो वर्ग का जो तृतीय या चतुर्थ या पंचम वर्ण आ जाए तो य, र, ल, व रहे, विसर्ग का जो सीधा उच्चारण है वो छोटे उ में तब्दील हो जाता है, जैसे मनः प्लस रथ, ठीक है, मनः न के आगे विसर्ग लगा हुआ है और रथ एक अलग शब्द हो गया, मनोरथ हो जाएगा, ओ का यहाँ उच्चारण होगा। वैसे ही मनः प्लस भाव मनोभाव, मनः प्लस कामना मनोकामना, पयः प्लस द पयोध, इसी प्रकार से पयोधर को आप लिख सकते हैं पयः प्लस धर, तो ये विसर्ग वाला मामला होता है जिसे यहाँ जोड़ा जाता है। फिर वहाँ यहाँ देख रहे हैं आपके कंठ और तालु से उच्चारण करने वाले शब्द आ गए हैं जिन्हें कि हमने पीछे देखा है, तो फिर से रिपीट करने की जरूरत नहीं है। हाँ, कुछ एग्जाम्पल हैं जो कि विसर्ग संधि के लिए काम के हो सकते हैं, जैसे मनः प्लस हर मनोहर होता है, ये विसर्ग संधि है। वयः प्लस वृद्ध, यहाँ विसर्ग लुप्त हो जाएगा, एक नया शब्द बन जाएगा वयोवृद्ध। यशः प्लस धरा तो यशोधरा हो जाएगा। इसके इसके बाद आप नीचे देख रहे हैं सरह प्लस वर यानी सरोवर, ऐसे शब्द बनते हैं। अगला जो हमारा पार्ट है वो है अनेकार्थक शब्दों का। तो हिंदी में कुछ शब्द ऐसे होते हैं जिनके एक से ज़्यादा अर्थ होते हैं। पर्यायवाची में तो आप देखते हैं कि एक शब्द को, एक शब्द के समान अर्थ रखने वाले कई सारे शब्द होते हैं, लेकिन यहाँ पर हम देखेंगे अनेकार्थी को। तो अंक, अंक का मतलब गिनती वाले अंक हो सकता है, नंबर, इसके अलावा अध्याय हो सकता है, भाग्य हो सकता है, चिन्ह हो सकता है, देह हो सकता है, गोद हो सकता है, स्थान हो सकता है। अंध में आप देख लें उल्लू भी कहा जाता है, मतलब अंध को उल्लू भी कहा जाता है, चमगादड़ जो है उसको भी अंध कहा जाता है, अंधे को कहा ही जाता है, मतांध और अंधविश्वासी जो होते हैं उनको भी कहा जाता है। इसके बाद आकाश और वस्त्र दोनों के लिए अंबर का इस्तेमाल होता है, और अपरिग्रही, दरिद्र और कर्म शून्य कोई है तो उसके लिए अकिंचन इस्तेमाल होता है। आप समझ सकते हैं कि एक शब्द में कितने सारे अर्थ हैं। अक्ष जो शब्द है ये आंखों के लिए इस्तेमाल होता है, सूर्य को भी कहा जाता है, सर्प को भी कहा जाता है। जुए का जो पासा होता है, शकुनी मामा हमेशा हाथ में उसे लिए रहते थे, तो वो चौरस का जो पासा होता है, चौसर का जो पासा होता है उसको भी कहा जाता है अक्ष। इसके अलावा पहिया, आत्मा, पहिए की धुरी, इन सबको कहते हैं पृथ्वी का अक्ष। इसके अतिरिक्त अक्षत है, अक्षत का मतलब जिसकी क्षति नहीं, नहीं हुई हुई है, शाब्दिक अर्थ हो गया। समूचा, कल्याण, हिजड़े को भी अक्षत कहा जाता है, अखंडित चावल को भी कहा जाता है, लावा को भी कहा जाता है, जौ और धान्य को भी कहा जाता है जिनका साबुत दाना हो। इसके अतिरिक्त आप देख रहे हैं अज, तो अज जो है ये ब्रह्मा जी का भी समानार्थी है, बकरे को भी कहा जाता है। दशरथ जी के जो पिता थे उनका भी नाम महाराजा अज था, इक्ष्वाकुवंशीय राजा थे, और जीव को भी कहा जाता है। इसके अलावा अतिथि, मेहमान, साधु, यात्री, कुश का बेटा था या अतिथि, मतलब लव और कुश ये भगवान राम के पुत्र थे, तो उसमें कुश के जो पुत्र थे उनका नाम अतिथि था। इसके अलावा यज्ञ में सोमलता लाने वाला जो व्यक्ति होता है उसको भी अतिथि कहा जाता है। इसके बाद अधर, होठ, इसके अतिरिक्त शून्य, नीचा, मध्य, ये सब तात्पर्य है। शेषनाग, भगवान विष्णु और आकाश, इन सभी को अनंत कहा जाता है। इसके अतिरिक्त सुंदर, अर्जुन, पापहीन, शोकहीन, इन सबको अनद कहा जाता है। और अपवाद, ये कलंक और नियम विरुद्ध चीजों को कहा जाता है। अपेक्षा, इच्छा, आवश्यकता, आशा, बनिबस्त, अब्ज, कपूर, कमल, धन, धन्वंतरी, शंख को भी अब्ज कहते हैं, चंद्रमा को भी कहते हैं। अब्ज मतलब जिसका जन्म जो है वो जल से हुआ है। और अभ्र, अभ्र यानी आकाश, कपूर, मेघ, ये सबका पर्यायवाची है। ऐसा हमने देखा कुछ यहाँ पर अनेकार्थी शब्दों को हम देख रहे थे। ऐसे ही और भी जैसे अमृत है तो अमृत का जो तात्पर्य है वो जल से भी हो सकता है, पारा से भी हो सकता है, स्वर्ण, घृत और दूध से भी हो सकता है, एक अमृतत्व देने वाला अमृत भी हो सकता है। अरुण, ये लाल रंग को कहा जाता है, भगवान सूर्य का स्वयं पर्यायवाची है। इसके अलावा भगवान सूर्य का जो रथ हाँकने वाला सारथी, उन्हें भी अरुण कहा जाता है। इसके बाद अर्क, अर्क जो है ये भगवान सूर्य के अलावा अग्नि, आग, चमक, आग मतलब जो मदार वृक्ष होता है उसको कहा जाता है। इसके अतिरिक्त चिंगारी, रविवार, स्फटिक, मंदार, इंद्र, विष्णु, इन सबको कहा जाता है। अर्थ का मतलब होता है धन, अर्थव्यवस्था आप पढ़ते हैं। प्रयोजन भी होता है, तात्पर्य, कारण किस लिए। अवतंस का मतलब होता है भूषण, टीका, मुकुट, थाली, श्रेष्ठ व्यक्ति और दूल्हा। अवली मतलब होता है पूर्ण स्वर्ग्राम, श्रृंखला, समूह इत्यादि। अहि मतलब होता है नाभि, राहु, और इसके अलावा सांप, कष्ट, सांप और कष्ट दोनों को कहा जाता है। और एक वर्ण वृत्त होता है उसको भी अहि कहते हैं। इसके अतिरिक्त आत्मा, तो बुद्धि को भी आत्मा कहते हैं, जीवात्मा को भी आत्मा कहते हैं, ब्रह्मा को भी आत्मा कहते हैं, शरीर को भी आत्मा कभी कभी कह देते हैं, और पत्र और वायु को भी कहते हैं। आदित्य, तो आदित्य जो शब्द है इसका शाब्दिक अर्थ होता है, महर्षि कश्यप की दो पत्नियां थीं, दिति और अदिति, तो अदिति के पुत्र, और अदिति के पुत्र जितने भी हुए वो सभी देव थे, तो जितने देवता हैं वो सभी आदित्य हैं। लेकिन आमतौर पर भगवान सूर्य का पर्यायवाची होता है आदित्य। ठीक, तो सूर्य, देव, मित्र, सविता, सविता तो सूर्य को ही कहा जाता है। इसके अलावा भगवान विष्णु को भी आदित्य कहा गया। बारह की संख्या, बारह की जो संख्या होती है उसको भी, मदार को भी, वरुण को भी, तो कुल मिलाकर ओवरऑल जितने देवता हैं जो कि अदिति से पुत्र हैं, अदिति से उत्पन्न पुत्र हैं, उन्हें आदित्य कहा जाएगा। ठीक, इसी प्रकार से दिति से उत्पन्न जो पुत्र हैं उन्हें दैत्य कहा गया। ठीक है, अपनी माता के नाम से वो जाने गए। कश्यप ऋषि, ये बहुत प्रख्यात जो सप्तऋषि है उनके ग्रुप में शामिल थे, और इनकी दो पत्नियां थीं, दोनों जो है वो दो स्वभाव की थी। दिति जो है वो धूर्त और कुटिल विद्या वाली थी, और अदिति जो थी वो बढ़िया मनोवृत्ति वाली थी। तो जैसी जिस माता की मानसिकता थी वैसे ही उसके पुत्र हुए। इसके बाद आगे चलते हैं, आपत्ति, विपत्ति और ऐतराज दोनों इसका तात्पर्य होता है। आम का जो फल होता है उसको तो आम कहेंगे ही, इसके अलावा आम आदमी पार्टी तो सर्वसाधारण की पार्टी, ठीक है, मामूली, आओ, अधपका भोजन। और इंदु को देख लीजिए, चंद्रमा को भी कहा जाता है, कपूर को भी कहा जाता है।
इला, इला जो है ये भूमि का पर्यायवाची है, गाय का भी पर्यायवाची है, सरस्वती का भी है। वैवस्वत मनु की कन्या थी इला, ठीक, तो उनका भी पर्यायवाची है। बुद्ध की पत्नी और पुरुरवा की माता। चलिए इसके बाद ईश्वर को देख लीजिए, तो ईश्वर एक समर्थ व्यक्ति को भी हम लोग कह देते हैं, धनिक व्यक्ति है तो उसको भी ईश्वर कह देते हैं, लेकिन कुल मिलाकर इसका शाब्दिक अर्थ होता है भगवान। इसके बाद नेक्स्ट उत्तर, उत्तर मतलब एक दिशा हो गई, पश्चाताप को भी उत्तर कहा जाता है, बदले को भी उत्तर कहा जाता है, जवाब को भी उत्तर कहा जाता है। रिक्ष, यहाँ रिक्ष लिखा हुआ है वो थोड़ा विचित्र है, रिक्ष होता है, ठीक, तो रिक्ष जो है ये भालू का एक प्रकार होता है। इसके अलावा शौनक नाम का एक वृक्ष होता है, रैवतक पर्वत का एक टुकड़ा है उसको भी रिक्ष कहते हैं, और न, जो नक्षत्र होते हैं उनको भी रिक्ष कहा जाता है। इसके बाद रिम है, तो रिम जो है ये आदित्य को भी कहा जाता है, यज्ञ को भी कहा जाता है, सत्य, मोक्ष, वृत्ति विशेष को भी कहा जाता है। कंक, कंक का मतलब होता है श्वेत, इसके अलावा होता है क्षत्रिय, इसके अलावा होता है यम और होता है चील। लेकिन युधिष्ठिर जब अज्ञातवास अपना गुजार रहे थे तो भाइयों सहित और पत्नी सहित उन्होंने अपना नाम बदल के विराट राज्य में शरण ली थी। महाराजा विराट मत्स्य देश के राजा थे वहां पर, ठीक है, वहीं पर उत्तरा के साथ अभिमन्यु का विवाह बाद में होता है और ये सब चीज़ें आती हैं। तो वहीं से अज्ञातवास खत्म होता है, फिर युद्ध की योजना वगैरह तैयार होती है। तो ये चीज़ें हम देख रहे हैं। तो कंक नाम के एक ब्राह्मण का रूप इन्होंने धारण किया था युधिष्ठिर ने, जो कि राजा का पिछलग्गू हुआ करता था। और द्रौपदी जो थी उन्होंने सैरंध्री का रूप धारण किया था, जो कि रानी की दासी के तौर पे काम करती थी। भीम जो थे उन्हें ज़्यादा भूख लगती थी तो बार बार भोजन किससे मांगेंगे, इसलिए उन्होंने वल्लभ नाम के एक रसोइये का रूप धारण कर लिया था। नकुल और सहदेव ये औषधियों के जानकार थे, तो ये गौशाला और घुड़ जो घुड़साल होती है वहाँ पशुओं की सेवा करते थे। ऐसे ही और अर्जुन जो थे वो उस समय नपुंसक हो गए थे उर्वशी के श्राप की वजह से, तो वो बृहन्नला नाम के एक हिजड़े का किरदार निभाते थे। तो ये सब चीज़ें होती। अब इसके बाद आगे चलते हैं। देखिए कंज, कंज का मतलब वैसे तो भूरा होता है, कहते हैं ना कंजी आंखें, तो भूरी आंखें, बिल्ली के समान आंखें। लेकिन कंज का मतलब कमल भी होता है, कर कंज मुख कंजारुणम, तो वहाँ भगवान राम के संबंध में वो कहा गया है, तो कंज मतलब कमल, कमल के समान मुख, ठीक। और इसके बाद देखिए ब्रह्मा भी कहा जाता है, केश को भी कंज कहा जाता है और अमृत को भी कंज कहा जाता है। कनक, कनक कनकते सौगुनी, तो यहाँ धतूरा सोना इन दोनों को कनक कहा जाता है। गेहूं को भी कहते हैं, पलाश को भी कहते हैं, वृक्ष को भी कहते हैं। कर का मतलब होता है हाथ, किरण, सूंड, हाथी का जो सूंड सूंड होता है उसको भी कहते हैं, और टैक्स को भी कहते हैं कर, करदाता। कर्ण कुंती का पुत्र, ठीक। इनके कान जब ये पैदा हुए तो इनके कान बहुत सुंदर थे क्योंकि उसमें बहुत दिव्य कुंडल दिखाई दे रहे थे। था तो कवच भी, लेकिन कवच दिखाई नहीं देता था। जब शस्त्र सामने से आता था तब कवच एक्टिवेट हो जाता था, लेकिन कुंडल हमेशा कान में दिखाई पड़ते थे। और जब ये कुंडल के साथ पैदा होते हैं तो उन कुंडलों से दिव्य आभा निकल रही होती है, तो कुंती के मुंह से यकायक निकलता है कर्ण, ठीक। तो इनका नाम पड़ जाता है कर्ण। कुछ लोग ऐसा मानते हैं कि कुंती के कान से इनका जन्म हुआ था इसलिए इनका नाम कर्ण है। तो अलग अलग मान्यताएं हैं, कोई महाभारत काल में गया नहीं है, सब सुनते हैं या जो ग्रंथों में लिखा है उसको पढ़ते हैं। तो ये चीज़ें। अब इसके बाद कान को भी कहा जाता है, पतवार को भी कहा जाता है। समकोण त्रिभुज की जो सबसे बड़ी भुजा होती है उसको भी कर्ण कहा जाता है। समकोण त्रिभुज का मतलब क्या, एक ऐसा त्रिभुज आप बनाइए जिसका एक कोण 90 डिग्री हो और 90 अंश का कोण जहां बन रहा है उसके ठीक सामने वाली जो भुजा है उसी को कर्ण कहते हैं। ये लंब होता है और ये आधार होता है और ये सबसे बड़ी होती है। तो ये आपने देखा। इसके अलावा कल, तो कल जो है ये बीता हुआ दिन जो होता है उसको भी कहा जाता है। सुख, चैन, शांति, पुर्जा, मधुर ध्वनि, अंश, कार्य करने का कौशल, इन सबको कहा जाता है। कला जो है ये अंश, गुण, चंद्रमा का सोलहवां भाग। इसके अलावा आप देख रहे हैं काल, तो समय, मुहूर्त, अवसर, शिव, युग, ये सबको कहा जाता है। इसके अलावा कुंभ, ये घड़ा और हाथी के मस्तक को कहा जाता है। कुशल जो है ये चतुर और खैरियत को कहा जाता है। इसके अलावा शिखर, छल कपट, कागज, पर्वत, इन सबको कूट कहा जाता है। वासुदेव पुत्र, काला कौवा, अंधकार, इन सबको कृष्ण कहते हैं। मतलब भगवान कृष्ण का नाम तो है ही है, उसके अलावा जितना भी है तो उनका रंग सांवला था तो इसलिए उन्हें भी कृष्ण कहा गया। इसके अलावा ज्ञान, निशान, ध्वजा, ग्रह, चमक, इन सब के तौर पे केतु का इस्तेमाल होता है। इसके अलावा केश है तो केश जो है ये बाल का भी पर्यायवाची होता है, भगवान विष्णु, विश्व और किरण का पर्यायवाची होता है। केसरी को आप देख लें तो गेरुआ, उत्तम वस्तु, घोड़ा, वानर, सिंह, रोमल, प्रसिद्ध व्यक्ति, इन सबको कहा जाता है। कोट ये पहनने का वस्त्र होता है। गढ़ भी जो होता है, गढ़ मतलब एक किला या जो ऊंचे स्थान पर स्थित दुर्ग होते हैं उनको कोट कहते हैं। इसके अलावा परकोटा होता है, दुर्ग, रंग चढ़ाने की प्रक्रिया जो होती है उसको भी कोट कहा जाता है। कोटि ये करोड़ की संख्या हो सकती है, श्रेणी को भी कहते हैं उच्च कोटि के मनुष्य, और धनुष का जो शीर्ष भाग होता है उसको भी कोटि कहते हैं। क्रिया अर्थात कार्य, व्यापार, उपाय, व्यवहार, श्राद्ध इत्यादि। क्षमा यानी पृथ्वी को भी कहा जाता है क्षमा। इसके अलावा सहिष्णुता, दया, रात्रि, दुर्ग, इन सबको कहते हैं। क्षेत्र, खेत, इसके अतिरिक्त शरीर, स्त्री, गृह, नगर, इन सबको कहते हैं। अब इसके बाद आगे चलते हैं, ये क्षेत्र जो है ये स्त्री का कहाँ से पर्यायवाची हो जाएगा या कैसे समानार्थी है, ये सोचने वाली बात है। ठीक, इसके बाद आगे चलते हैं, खग। ठीक, तो खग जो है ये पक्षी का भी पर्यायवाची है, वायु का भी, बाण का भी, ग्रह का भी, बादल का भी, देवता का भी, सूर्य का भी, चंद्रमा का भी। इसके बाद खर को देखते हैं, दुष्ट, गधा, एक राक्षस, तीक्ष्ण, तृण, कौवा, बगुला, इन सबको खर कहते हैं। खल ये बुरे अर्थ में इस्तेमाल होता है तो धतूरे को भी कहते हैं। इसके अलावा जो खल मूसल वाला होता है, मतलब एक खल नाम का छोटा कटोरा जैसा पत्थर का होता है और उसमें मूसल से कुटाई करते हैं तो वो दवा कूटने का खरल होता है। इसके अलावा धतूरे को भी कहते हैं, दुष्ट को भी कहते हैं। गण का यहाँ देखें तो समूह, रुद्र के अनुचर, सेना, छंद शास्त्र के आठ गण, इन सबको कहा जाता है। गति, चाल, मोक्ष, स्थिति, इन सबको गति कहा जाता है। ठीक, इसके बाद गायत्री, गंगा नदी, दुर्गा देवी, पार्वती देवी, गायत्री देवी, सावित्री देवी, ये सब हो जाएंगी। और गुण, रस्सी, कौशल, स्वभाव, प्रत्यंचा, विशेषता। गुरु को देख लीजिए, शिक्षक, बड़ा, श्रेष्ठ, भारी, दो मात्रा वाला, बृहस्पति को भी गुरु कहते हैं। गो का यहाँ गाय, आंख, इंद्रिय, और इसके अतिरिक्त बाण, बाल, स्वर्ण, माफ कीजिएगा, स्वर्ग, भूमि, सूर्य, माता, बैल, सरस्वती, ये सब जो है ये गो जो शब्द है उसके अंदर समाहित होते हैं। मतलब गो के इतने सारे अर्थ होते हैं। इसके अतिरिक्त घना, तो घना का दाना भी हो सकता है, बादल भी हो सकता है, मोटा भी हो सकता है, हथौड़ा भी हो सकता है, और कपूर और सघन ये भी हो सकता है। इसके बाद घी को आप देख रहे हैं तो ज्ञान, बुद्धि, वृत्ति, मनोवृत्ति, बुद्धि, ये सब तात्पर्य है। फल को देख लीजिए तो परिणाम, वृक्ष से प्राप्त होने वाला खाद्य, चर्म, ढाल, संतान, मेवा, इन सबको कहा जाता है। चंद्र, चंद्रमा, कपूर, इसके अलावा जल, सोना, साधु, मोर की पूंछ को भी चंद्र कहते हैं। इसके अलावा नासिक वर्ण चिन्ह जो होता है उसको भी चंद्र कहते हैं। ऐनक और झरना है तो उसको भी चश्मा, माफ कीजिएगा, ऐनक और झर, झरना है तो उसको चश्मा कहा जाता है। कहते हैं चश्मे का जल, तो चश्मे का जल मतलब ये नहीं कि चश्मा धोकर उससे पानी ले रहे हैं, ये झरने से तात्पर्य।
और ऐनक जो होता है यानी चश्मा, उसको तो बोलते ही हैं। इसके अलावा घास और उपाय है तो इसका चारा होता है, कहते हैं कोई चारा नहीं है यानी कोई उपाय नहीं, और पशुओं को चारा डालो। इसके अलावा छंद, तो छंद के इतने सारे अर्थ हैं। देखिए वेद, वेद को भी छंद कहते हैं, जल को भी कहते हैं, रंग को भी कहते हैं, अभिप्राय को भी कहते हैं, एकांत को भी कहते हैं, नियम, नियमबद्ध, पद्य रचना, इन सबको कहते हैं। इसके अतिरिक्त आगे चलते हैं तो जंघाल, दूत हरिण विश्वामित्र के एक पुत्र का नाम था। इसके अलावा धावक को भी कहा जाता है जंघाल। जगत को देख लीजिए तो जगत जो है ये संसार, पनघट, वायु, शंकर और टेक, इन सबको कहते हैं। जलज, शैवाल, कमल, मोती, मछली, चंद्रमा, सेवार, शंख, इन सबको कहा जाता है जलज, जो जल से उत्पन्न हो। जलधर, बादल, समुद्र, इन दोनों को कहा जाता है। इसके अलावा इसके बाद देखिए छंद के नीचे यहाँ पर जंघाल है, जंघाल को हमने देख लिया, जगत, जलज और जलधर है। तो जगत का संसार, पनघट, वायु, शंकर, टेक, ये सब होता है। जलज का शैवाल, कमल, मोती, मछली, चंद्रमा, सेवार, शंख, ये सब होता है। बादल और समुद्री जलधर दोनों, मतलब जलधर जो शब्द है ये दोनों के लिए इस्तेमाल होता है। जाल का मतलब माया हो सकता है, छल हो सकता है, जाला हो सकता है, जानवरों को पकड़ने के लिए जो रस्सी की बुनावट करके जाल बिना जाता है वो हो सकता है। और जीवन, प्राण, आजीविका, जल, गंगा, पुत्र, इन सबको जीवन कहा जाता है। यहाँ आप देख रहे हैं ताल, तो ताल जो है ये जलाशय को भी कहते हैं, संगीत में लय ताल सुर होता है तो वो वाला ताल है। और ताल ये ताड़ के वृक्ष को भी कहा जाता है। तीर ये किनारे को भी कहा जाता है, गंगा के तीर, यमुना के तीर, तो यहाँ पर किनारे से तात्पर्य है। तीर सरोवर को भी कहते हैं, निकट को भी कहते हैं और बाण को भी कहते हैं। दंड ये डंडे को कहते हैं, सजा साठ पल की जो समयावधि होती है उसको भी दंड कहते हैं। इसके अतिरिक्त सेना और यमराज का भी ये पर्याय होता है। दक्षिण, दक्षिण का मतलब अनुकूल होता है, इसके अलावा उदार, चतुर, सरल भी होता है, लेकिन दक्षिण दिशा भी होती है, तो ये सब है। द्रव्य यानी पदार्थ, धन, धातु, घटक कुछ भी हो सकता है। द्वंद्व यानी कलह, ठीक है, समास का प्रकार भी होता है, रहस्य भी होता है, जोड़ भी होता है। द्विज ये ब्राह्मण को, वैसे द्विज का अर्थ होता है दो बार जन्म लेने वाला, लेकिन यहाँ पर वो ब्राह्मण के लिए इस्तेमाल हो सकता है, पक्षी के लिए। ब्राह्मण दो बार जन्म लेता है ऐसा शास्त्रों की मान्यता है। एक बार तो वो माता के गर्भ से पैदा होता है और दूसरा वो तब नया जन्म लेता है जब उसका यज्ञोपवीत होता है, बारह वर्ष की अवस्था में जब उसका यज्ञोपवीत होता है और उसके बाद उसके गुरु उसको दीक्षा देते हैं और अपने साथ सिखाने के लिए ले जाते हैं गुरुकुल। पहले की परंपरा की बात हो रही है जबकि ये मान्यता है, आजकल तो सब कुछ बदल गया है, ठीक। तो यज्ञोपवीत के बाद उसका एक और जन्म होता है, वो नई दुनिया में प्रवेश करता है जो कि है ब्रह्मचर्य आश्रम। अभी तक वो अपनी बाल्यावस्था में था, घर परिवार के साथ जुड़ा था। अब वो तब तक गुरु के आश्रम में साधना करता है जब तक कि वो पारंगत शिष्य नहीं बन जाता, ठीक है। तो ये उसका दूसरा जन्म है। ऐसे ही पक्षी के साथ भी होता है, एक बार वो अंडे के रूप में पैदा होता है, फिर उसमें से चूजे के रूप में बाहर आता है। और इसके अतिरिक्त दांत को भी कहा जाता है, दांत भी दो बार जमते हैं, ठीक है, एक बार दूध के दांत, उसके बाद फिर अच्छे वाले दांत। और चंद्रमा को भी द्विज कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि एक बार वो क्षय रोग से मृत्यु को लगभग प्राप्त हो चुके थे, उसके बाद भगवान शिव ने उन्हें जीवन दान दिया। और इसके अलावा द्विजन्मा, वही दो बार जन्म लेने वाला, तो इसका शाब्दिक अर्थ जिन जिन चीज़ों से मैच करेगा वो सभी इसके अर्थ होंगे। इसके अलावा तल, तो तलर को कहते हैं, खंड को कहते हैं, नीचे को कहते हैं, वन को कहते हैं, हथेली को कहते हैं, स्वभाव को कहते हैं, महादेव को कहते हैं, ठीक है। धनंजय अर्जुन का वैसे पर्यायवाची होता है। इसके अलावा भगवान विष्णु का भी पर्यायवाची, आग का भी है, वायु का भी है और एक वृक्ष भी होता है धनंजय।
धन, ये जोड़ का जो चिन्ह होता है, प्लस का साइन होता है, उसको भी कहा जाता है, संपत्ति को भी कहते हैं और आ, मुकाबले को भी कहा जाता है। इसके अलावा पुष्प कंसार जो होता है उसको भी कहते हैं, स्त्री को भी कहते हैं, आवाज़ को भी कहते हैं। स्त्री को धन कहा जाता है। तो पहले की मान्यता है, मानसिकता है, स्त्री खेती है, स्त्री धन है, स्त्री जो है वो घर की लक्ष्मी है, लेकिन स्त्री का जो स्वतंत्र अस्तित्व है वो कोई मानता ही नहीं। अगर मानता तो स्त्री नहीं बोलते फिर। स्त्री का मतलब क्या होता है? सिकुड़ना, सकुचाना। तो मन में ये भावना डाल दी गई है कि संकोच होना ही होना चाहिए। तो ये भाव जो है ये पहले का है, अब नहीं है और होना भी नहीं चाहिए। संकोच या लिहाज एक लिमिट तक है, लेकिन उसके बाद अपनी जो व्यक्तित्व की धारणा है वो विकसित होनी चाहिए। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ देखिए धर्म। धर्म जो है ये शुभ जो वस्तुएं होती हैं उनको भी कहा जाता है, कर्म को भी कहा जाता है। इसके अलावा आचार, स्वभाव, कर्तव्य, संप्रदाय, रीति, न्याय, यज्ञ, इन सबको धर्म कहा जाता है। जिसको कि धारण किया जा सके या जो धारण करने योग्य है वो सारी चीज़ें धर्म है। ठीक है, धर्म का मतलब यहाँ पे संप्रदाय से नहीं होता कि हिंदू धर्म है, इस्लाम धर्म है, ईसाई धर्म है, ये सब नहीं। धर्म की जो हमारी भारतीय संस्कृति में अवधारणा है उसका मतलब ही होता है धारण करने योग्य, यानी मनुष्य का जो मानवीय कर्तव्य है प्रकृति के प्रति या अपने पूर्वजों के प्रति या इस पूरी धरा के प्रति जो कर्तव्य है वही धर्म है। यहाँ ईश्वर की उपासना, आप किस ईश्वर की उपासना करते हैं इससे फर्क नहीं पड़ता, ठीक। तो सनातन धर्म जो है वो ऐसे ही बना है, सनातन धर्म से निकला हुआ है हिंदू धर्म, लेकिन सनातन धर्म का जो विशाल स्वरूप है उसमें सारे धर्म इसीलिए समा गए थे। उसकी वजह यही है कि उसके अंदर ये कॉन्सेप्ट था कि धारण जो किया जा सके वो धर्म है, यानी जो कर्तव्य निर्वाह करने योग्य चीजें हैं, जो वास्तव में करने योग्य वस्तु है, वो धर्म है। इसके बाद चलते हैं आगे, धातु, वीर्य, ठीक है, धातु जो है ये वीर्य के लिए भी इस्तेमाल होता है। इसके अलावा आप आगे देखें, यहाँ पर प्रकृति है, वीर्य मतलब सीमन, इसके बाद प्रकृति हो गया, शब्द का मूल रूप हो गया, अष्ट धातु हो गया, स्वर्ग हो गया, सोना हो गया, इन सब के लिए धातु का इस्तेमाल होता है। ईश्वर को भी धातु कभी कभी कह दिया जाता है। धातु का मतलब होता है साकार रूप। इसके बाद नग, तो नग एक तो नगीने यानी जो कीमती रत्न पत्थर आदि होते हैं उनको कहा जाता है। इसके अलावा पदार्थ को भी कहते हैं, वृक्ष को कहते हैं, जड़ चीज को कहते हैं, पहाड़ को कहते हैं। नव, ये नौ की संख्या को कहते हैं, नए को कहते हैं। नाग जो है ये सांप के लिए इस्तेमाल होता है, हाथी को भी बोलते हैं, ठीक है। और वायु का एक प्रकार होता है उसको भी नाग बोलते हैं। पर्वत, बादल, एक देश, एक जाति विशेष, रांगा, नागरमोथा, नागरमोथा एक वनस्पति होती है, इन सबको कहा जाता है नाग। निशाचर ये चोर को भी बोलते हैं, राक्षस को भी बोलते हैं, रात्रि भ्रमण करने वाले जितने जीव होते हैं उन सभी को कहते हैं, तो चोर को भी इसीलिए निशाचर कहते हैं। इसके बाद देखिए आगे, नीलकंठ भगवान शिव का पर्यायवाची होता है क्योंकि हलाहल के प्रभाव से उनका कंठ नीला पड़ गया। तो उसके अलावा नीले कंठ वाला एक पक्षी होता है उसको भी नीलकंठ, नीलकंठ कहते हैं। ऐसा माना जाता है कि उसको देखना काफ़ी शुभ होता है। और मोर को भी नीलकंठ कहते हैं क्योंकि उसका भी, उसकी भी जो गर्दन है वो नीली होती है। पंख, पंख मतलब कीचड़, दलदल, पाप, ये सब होता है। पक्ष मतलब पंख होता है, पखवाड़ा होता है। दल वाद का एक रूप और बल, ये सब होता है। पट मतलब वस्त्र होता है, किवाड़ होता है। यवनिका को भी पट कहा जाता है, मतलब वो रंगमंच का पर्दा होता है। और स्थान और मुख्य, ये सब जो है ये पट के शाब्दिक अर्थ के तौर पर इस्तेमाल होते हैं। पतंग है तो पतंग सूर्य को भी कहा जाता है। गुड्डी, गुड्डी का मतलब जो काइट होती है, उसको कुछ स्थानों पर गुड्डी कहते हैं और कुछ स्थानों पर उसको ऐसे पतंग बोलते हैं, अपने उत्तर भारत में पतंग ही बोलते हैं, ठीक। तो गुड्डी या पतंग और इसके अलावा सूर्य का पर्यायवाची हो गया, पक्षी का भी पर्यायवाची होता है और टिड्डा जो होता है, कीट पतंगे हम लोग कहते हैं, तो वो भी पतंग, पक्षी मतलब पंख से युक्त जो चीज़ें हैं वो पतंग हो गई और इसके अलावा सूर्य का भी एक पर्यायवाची। इसके अतिरिक्त पत्र, तो पत्ता, चिट्ठी, पंख ये दोनों हैं, मतलब तीनों हैं। पद ये पाँव को भी कहा जाता है, चिन्ह को भी कहा जाता है, विभक्ति युक्त कोई शब्द है तो उसको भी पद कहेंगे। छंद का जो चौथा भाग होता है, चतुर्थांश होता है, उसको भी कहा जाता है। पेय ये दूध, पानी, वीर्य, इसके अतिरिक्त अन्न, आहार, शक्ति, आमतौर पर जो लिक्विड फॉर्मेट में पाई जाने वाली चीज़ें हैं उनको कहा जाता है। शक्ति ये लिक्विड फॉर्मेट में है या नहीं ये कोई नहीं जानता, क्योंकि ये दिखाई नहीं देती, सिर्फ महसूस की जा सकती है। इसके बाद पान है तो पान का मतलब पीना हो सकता है, पान का मतलब वो जो पनोड़ी वाला पान होता है वो वाला हो सकता है, पत्ता, और तंबाकू भी हो सकता है, ठीक। इसके बाद आगे चलते हैं, तंबाकू हालांकि पान मसाला होता है, पान नहीं होता। इसके बाद पानी, तो पानी उतर गया, रहीमन पानी राखिए, यानी इज्जत की बात हो रही है, चमक की बात हो रही है और पानी की भी बात हो रही है, तो तीनों इसके अर्थ हो सकते हैं। इसके बाद पिंड, तो पिंड ये शरीर को भी कहा जाता है, आपने देखा होगा ना रिजिड बॉडी, दृढ़ पिंड, तो वो चीज़। इसके अलावा पितरों को जो पिंडा दिया जाता है, अभी पिंडदान वाला सीजन आ रहा है तो पिंडा दिया जाता है, उड़द की दाल और तरह तरह की चीज़ें, तो वो वाला पिंड। इसके अतिरिक्त किसी भी चीज़ का गोल अगर ढूहा है या कौर है तो उसको पिंड कहेंगे। जीविका को भी पिंड कहा जाता है और पंजाब में जो गांव होते हैं, कस्बे होते हैं, उनको भी पिंड बोलते हैं। इसके बाद पुष्कर, पुष्कर ये पोखरे को कहा जाता है। तीर्थ स्थान है, कमल का भी पर्यायवाची होता है, हाथी की सूंड का जो अगला हिस्सा होता है जहाँ से वो गुदगुदी कर सकता है तो उसको भी पुष्कर कहते हैं। और युद्ध को भी कहा जाता है, सूर्य को भी पुष्कर कहते हैं, ठीक है, सांप को भी कहते हैं, आसमान को भी कहते हैं, बाण को भी कहते हैं। ये सब जो है ये पुष्कर के पर्याय या पुष्कर के साथ अर्थ मैच कराने वाले शब्द हैं। इसके साथ प्रकृति, तो प्रकृति स्वभाव को कहा जाता है, धर्म को कहा जाता है, खजाने को भी प्रकृति कहते हैं। मूल तत्व है, स्वामी है, मित्र है, माया है, स्त्री, माता, मूल शब्द, ये सब प्रकृति में आते हैं। प्रत्यय, विश्वास, ज्ञान, शब्द के बाद में जुड़ने वाला शब्दांश, निश्चय कारक, ये सब प्रत्यय में आते हैं। नेक्स्ट प्रभाव, असर, महिमा, सामर्थ्य, दबाव, ये सब आता है। प्रसव का मतलब जन्म देना, ठीक है। इसके अलावा फल को भी कहा जाता है, फूल को भी कहा जाता है। प्राण, ये प्राणवायु, जीव, ब्रह्मा, ईश्वर सबके लिए इस्तेमाल होता है। बंसी, ये मछली फंसा फंसाने वाला जो कांटा होता है, जो फिशिंग रॉड होता है, उसको भी बोलते हैं। इसके अलावा भगवान विष्णु और भगवान कृष्ण के पर्यायवाची के तौर पे भी, चरण चिन्ह के तौर पे भी इस्तेमाल होता है। और बांसुरी को तो बोलते ही हैं। ब्याज जो है इसको सूद, बहाना, छल, ये सब अर्थ में जानते हैं। मतंग, ये मतंग नाम के एक ऋषि थे, उनका भी पर्याय है। इसके अलावा हाथी को भी कहा जाता है। महावीर, ये भगवान जो महावीर है, मतलब तीर्थंकर महावीर जो है, इनका मूल नाम वर्धमान था, उनको कहा गया। वैसे महावीर जो शब्द है वो महावीर हनुमान जी के लिए इस्तेमाल होता है, ठीक है। बजरंग, महावीर, पवन पुत्र।
गिरिवरधारी, तो ये सब शब्द जो हैं ये इनके लिए इस्तेमाल होते हैं। ठीक, इसके बाद माधव, माधव जो है ये भगवान कृष्ण का है। इसके अलावा महुए को भी कहा जाता है, बसंत ऋतु को भी कहते हैं और भगवान विष्णु को भी कहते हैं। इसके बाद मान जो है ये अभिमान, इज्जत, नापतोल और इसके अतिरिक्त क्रोध का भी पर्यायवाची हो सकता है। रश्मि, ये किरण, लोहे की, घोड़े की लगाम और डोरी, इन सब के लिए इस्तेमाल होता है। और रस जो है ये आनंद, प्रेम, स्वाद, अर्क तत्व, भोजन के जो छह रस होते हैं और काव्य के नौ रस होते हैं उन सब में आ जाएगा। और पारा और मेल जो होता है उसको भी कहा जाता है रस, ये हमने देखा। इसके बाद शिव को देख लेते हैं। तो शिव जो है ये भगवान शिव का मतलब शंकर जी का पर्यायवाची है। इसके अलावा शिव का जो शाब्दिक अर्थ है वो मंगल और शुभ होता है, ये आपने देखा। शुद्ध यानी पवित्र, जिसमें कि कोई मिलावट ना हो, ठीक जो चीज़ होती है उसको भी शुद्ध कहते हैं। शेष, बचा हुआ, अंत, सर्प, सीमा, ये श्री यानी लक्ष्मी, कुमकुम, वाणी, इनको भी श्री कहा जाता है, शोभा को भी श्री कहा जाता है। इसके अतिरिक्त श्रुति है, तो श्रुति मतलब वेद भी होता है, वेदों को श्रुति कहा गया क्योंकि ये सुने ही गए। रिटर्न फॉर्मेट इनका बहुत बाद में सामने आया जब कुछ लोगों ने सुनकर लिखा, नहीं तो इनकी जो मूल पांडुलिपियां हैं वो नहीं मिल सकी। यही कारण है कि वेदों में जो संस्कृत भाषा का इस्तेमाल किया गया था, दुरूह संस्कृत वो थी, वैदिक संस्कृत उसको कहा जाता है, वो अपने आप को प्रमाणित नहीं कर पाई और दक्षिण भारतीय भाषाएं यहाँ भारी पड़ गई। उन्होंने अपने आप को सिद्ध कर दिया कि हम ही सबसे पुराने, जबकि वास्तविकता यह है कि संस्कृत सबकी जननी है। जितनी भारतीय भाषाएं पैदा हुई हैं वो कमोबेश संस्कृत से ही जन्मी है। संस्कृत सबसे प्राच्य है, प्रमाण हमारे पास नहीं है और इतिहास को प्रमाण चाहिए होता है। चलिए तो इसके बाद आगे चलते हैं। सारंग एक राग होता है, मोर होता है, सर्प को भी कहते हैं, बादल को भी कहते हैं, हरिण को भी कहते हैं, पानी को भी कहते हैं, चातक को भी कहते हैं। सिंह, कामदेव, भौरा, हाथी, कोयल, वृक्ष, गिनते रहिए बहुत सारे। और धनुष, चंदन, आभूषण, पृथ्वी, प्रकाश, शोभा, चंद्रमा, आकाश, समुद्र इत्यादि, ये सब क्या है, इन सब के लिए सारंग शब्द का इस्तेमाल होता है। ये आप छोटा सा तीन वर्ण वाला शब्द देख रहे हैं और इसके अंदर इतने सारे अर्थ। सैंधव, सिंधु प्रदेश का रहने वाला, ठीक, मूल अर्थ यही, सैंधव, सैंधव सभ्यता, घोड़े को भी कहा जाता है और नमक के प्रकार को भी सैंधव कहा जाता है। और इसके अलावा जो सेंधा नमक आप पढ़ते हैं ना, तो ये इसी का बिगड़ा रूप है। इसके बाद आगे चलते हैं, उसको गुलाबी नमक भी कहा जाता है। इसके बाद देखिए सोम, तो सोम जो है ये चंद्रमा के लिए तो इस्तेमाल होता ही है, इसके लिए इसके अलावा अमृत के लिए इस्तेमाल होता है, वायु के लिए इस्तेमाल होता है, स्वर्ग, स्वर्ग के लिए इस्तेमाल होता है, जल के लिए इस्तेमाल होता है। चंद्रमा और कुबेर के लिए जाना ही जाता है। हंस, ये मराल, मतलब मराल यानी जो हंस पक्षी होता है उसके लिए। सूर्य को भी हंस कहा जाता है, जीवात्मा को भी हंस कहा जाता है, घोड़ा, योगी और सफेद रंग को भी हंस कहा जाता है। इसके बाद हरकत, हंस वैसे बृहस्पति को भी कहा जाता है, ठीक है। बृहस्पति मतलब यहाँ पर वो देवगुरु बृहस्पति तो है ही है। कुंडली में एक योग बनता है, जो जन्म कुंडली होती है ज्योतिष विद्या के हिसाब से, उसमें एक योग बनता है, पंच महापुरुष योगों में आता है, जो कि है हंस योग। तो बृहस्पति जब कुंडली के केंद्र भाव में विराजमान होते हैं तब वो योग, योग बनता है, तो वो बृहस्पति को ही असल में हंस कहा जाता है। तो ग्रह बृहस्पति के लिहाज से भी हंस। इसके बाद हरकत, चेष्टा, चेष्टा जो होती है उसको नटखटपन को कहा जाता है, गति को कहा जाता है। हलधर ये बलराम को कहते हैं, किसान को भी कहेंगे, बैल को भी कहेंगे, भाई हल को जो धारण करे, तो भगवान बलराम जो थे उनका तो शस्त्र ही था हल, हल से ही सबकी कुटाई करते थे। और किसान कंधे पर हल लेकर पहले चलते थे, आजकल तो ट्रैक्टर पर बैठकर चल रहे हैं, कोई बात नहीं, तो उसको हलधर कहा जाता है। और बैल के जो उसका गर्दन होता था, कंधा होता था, उस पर हल रख कर, मतलब हल का जो आगे का जुआ होता है वो रख कर और हल जोतने का काम किया जाता था, तो उसको भी हलधर कहा जाता था। इसके बाद इसीलिए किसान बैल को अपना भाई कहते थे कि ये मेरा सगा भाई है जो कि मेरे लिए काम करता है, या अपना पुत्र मानते थे और उसी हिसाब से सेवा भी करते थे। आजकल जमाना बदल गया है तो गायों की सेवा होती है और बैल जो है उनको वैसे ही बेचारे पैदा होते ही छोड़ दिया जाता है बाहर सड़कों पर। हस्ती, हस्ती जो है ये हाथी और अस्तित्व दोनों का पर्यायवाची है। तुम्हारी क्या हस्ती है मेरे सामने, वो वाला, और हस्ती मतलब हाथी। इसके बाद हीन, तो दीन, निकृष्ट इत्यादि ये सब है। इसके अलावा हेम, तो हेम जो है ये स्वर्ण का पर्यायवाची होता है, बर्फ को भी कहा जाता है, ठीक। हेम सुता यानी बर्फ की पुत्री अर्थात हिमालय की पुत्री। और यहाँ आप देख रहे हैं केसर को भी कहते हैं, नाग को भी कहते हैं, पीले रंग को भी हेम कहते हैं, तो सोने से पीला रंग निकलता है इसलिए उसको हेम कहा जाता है। इसके बाद विलोम शब्द को देख लेते हैं। तो विलोम का मतलब होता है विपरीत, ठीक, उल्टा। किसी शब्द का उल्टा अर्थ बताए तो वो विलोम हो जाएगा। प्रतिलोम भी इसको कहा जाता है, विपर्यायवाची भी कहा जाता है। रचना कैसे होती है, सीधा इसमें आते हैं। देखिए, प्रचलित शब्दों द्वारा जो विपरीतार्थक शब्द है उनकी रचना होती है, मतलब विलोम शब्द जो है उनको प्रचलित शब्दों में से ही हम लोग निकालते हैं बाहर। इसके अलावा अ और अन नाम का जो प्रत्यय है, उपसर्ग है, माफ माफ कीजिएगा, वो इस्तेमाल करके जो विपरीतार्थक शब्द है उनको बनाया जा सकता है। लिंग परिवर्तन करके हम बना सकते हैं। एक साथ आने वाले विपरीतार्थक शब्द होते हैं उनको भी हम देखेंगे। उपसर्गों द्वारा बनते हैं, प्रत्ययों द्वारा भी कभी कभार बन जाते हैं, लेकिन रेयर, ठीक है। और स्वतंत्र शब्द भी ऐसे होते हैं जिन्हें कि हम विपरीत अर्थ में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इन सारे शब्दों को हम यहाँ देखने वाले हैं। थोड़ा एक लिस्ट है, उसे देखने की आवश्यकता है। अब देखिए, उत्तम का विलोम क्या होता है? अधम, ठीक, अधम मतलब निकृष्ट। और आदिष्ट का निषिद्ध होता है, उपाय का निरुपाय होता है, ईश का अनिश होता है, उधम का विनत होता है, और इसके अलावा अभिज्ञ है उसका अनभिज्ञ होता है, अरुचि का सुरुचि होता है, ईशत का अलम होता है, प्रसारण का संकोचन होता है, संकुचन भी हो सकता है, औपन्यासिक का अनौपन्यासिक हो सकता है, दाता का सूम हो सकता है और अभिज्ञ का अज्ञ हो सकता है। संकोचन, आकुंचन, संकुचन का प्रसारण हो सकता है, ठीक है। इसके अलावा आगम का लोप हो सकता है, ईद का मुहर्रम, ईद मतलब खुशी, मुहर्रम मतलब मातम। इसके अलावा ईशत का अलम है, ठीक है, पीछे हमने देख लिया, रथी का विरथी हो सकता है। नेक्स्ट, तांडव का लास्य हो सकता है, विशुद्ध का विनीत हो सकता है, क्षुद्र का महत हो सकता है। एक क्रम से यहाँ लाइन वाइज भी देख सकते हैं। चिन्मय का जड़ हो सकता है, ठीक है, घरेलू का बनेला हो जाएगा, ताना का भरनी हो जाएगा, ताना मतलब क्या, धागा, भरनी मतलब बॉबिन या रील। और इसके बाद दुर्दांत का शांत हो जाएगा, भोंडा भद्दा कुरूप का सुंदर हो जाएगा, भूलोक का द्युलोक यानी स्वर्गलोक हो जाएगा, पूर्ववत का नूतनवत हो जाएगा, आत्मा का अनात्मा, शंड का मर्द हो जाएगा, शंड मतलब छक्का अर्थात हिजड़ा, ठीक। और देखिए यहाँ देखिए पूर्ववत, पूर्ववत का नूतनवत, ठीक है, वो हो चुका। इसके बाद आवर्तक का अनावर्तक और व्यावर्तक दोनों हो सकता है, उत्तेजित का शमित हो सकता है, मग्न का अमग्न अलीन भी हो सकता है, और रिपु का मित्र हो सकता है, संवेदनशील का संवेदनहीन असंवेदनहीन भी हो सकता है, निज का पर हो जाएगा, अटल का ढुलमुल, अन्विति का अनन्विति हो जाएगा, इसके अलावा अर्जन का व्ययन यहाँ वही दे दिया है। अर्जन का वर्जन भी हो सकता है, व्ययन भी हो सकता है, वर्जन भी हो सकता है, दोनों हो सकते हैं। इसके बाद अशन का अनशन हो सकता है और आविर्भाव का अवसान तिरोभाव ये दोनों हो जाएगा। सर्वांग का विकलांग है, सामीप्य का पार्थक्य है, सानुग का निरानुग है, यादृश्य का अनादृश्य है, योम का यामा है। इसके अलावा योम मतलब क्या, दिन होता है, यामा मतलब रात्रि होता है। दोष मोचन का अभिशप्ति हो जाएगा, ठीक। इसके अतिरिक्त अवेक्षा का अन्वेक्षा है, अर्श का फर्श है, अंतिक का दूरांतिक है, आद्य का अद्य हो जाएगा, आंख का नीक हो जाएगा, ठीक है, और आप्त का अनाप्त हो जाएगा। इसके अलावा ऐषणा का अनैषणा हो जाएगा, गृहीत का व्यक्त हो जाएगा, उद्धत का अनुद्धत हो जाएगा, भंजक का योजक हो जाएगा, यौम का यामी या यामा दोनों हो जाएगा, दोनों में कोई दिक्कत नहीं है। अतिथि का आतिथेय हो जाएगा। और देख लीजिए इसमें आविर्भूत का तिरोभूत हो जाएगा, का पुरुष का पुरुषार्थी हो जाएगा, झीना का गाढ़ा हो जाएगा, टोटा का नफा हो जाएगा, टोटा का फायदा भी होता है, यौम का याम्या आपने देख ही लिया है, यामा याम्या यामी ये सब हो जाएगा। और ईहा का अनीहा, जर्जर का दृढ़, पारिग्रहित का परिग्रहित का परित्यक्त, सहचर्य का अलगाव, इसके अलावा पुष्ट का क्षीण, पुष्ट का परिहार भी होता है, प्रच्छन्न का प्रतिपन्न हो जाएगा, प्रसूति का निवृत्ति हो जाएगा, वैभव का पराभव हो जाएगा, उद्धत का विनीत हो जाएगा, सत्याग्रह का दुराग्रह हो जाएगा, सवर्ण का अवर्ण हो जाएगा, समाज का व्यक्ति हो जाएगा, और अर्पित का गृहीत हो जाएगा, गर्जन का वर्जन है, इसके अलावा निषिद्ध का आदिष्ट है, ऊर्ध्व का अधो है, आदत का प्रदत्त है, धवल का मलिन है और स्वजाति का विजाति है। तो यहाँ तक हमने कुछ विलोम शब्दों को देखा है, ये कड़ी आगे जारी रहेगी और तब तक के लिए नमस्कार।